Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। हम इनकम टैक्स लॉ पढ़ने वाले हैं या इनकम टैक्स एक्ट पढ़ने वाले हैं? क्या फर्क है एक्ट में और लॉ में? इनकम टैक्स एक्ट पढ़ने वाले हैं या लॉ पढ़ने वाले हैं? हम्म, चलो आईसीआई का मॉड्यूल देख लेते हैं क्या लिखा हुआ उसने। क्या इनकम टैक्स एक्ट पढ़ना है या लॉ पढ़ना है, तो पता तो चल जाए आज क्या ये इंटरमीडिएट का मॉड्यूल आया। और इंटरमीडिएट के मॉड्यूल का नाम क्या है पता है तुमको? Taxation, section A, income tax law लिखा है, एक्ट लिखा है? हाँ, तो यहां तो लॉ लिखा है। तो मुझे बताइए ये section A income tax law पढ़ने वाले हैं। अभी थोड़ी देर पहले सब लोग बोल रहे थे हम तो एक्ट पढ़ने वाले हैं, बट मॉड्यूल में देखिए ये सबसे पहले दे रखा टैक्सेशन, और टैक्सेशन में पहला मॉड्यूल सबसे पहले दे रखा इनकम टैक्स लॉ पढ़ने वाले हैं। तो मैं तुमको एक्ट पढ़ाऊं या लॉ पढ़ाऊं? हाँ बताओ अभी क्या फर्क है लॉ में और एक्ट में? कि सर ये एक्ट है और ये लॉ है, क्योंकि आपको पढ़ना तो लॉ है, आपको जो पढ़ना है वो पढ़ना तो लॉ है। तो बताओ मुझे कौन बताए, कौन बताएगा? इधर से, इधर से, ओ भैया, ओ बाबू लोगो बताओ। गुड मॉर्निंग। अब सब देखेंगे पता नहीं किसको बोला गुड मॉर्निंग। ये सबसे खराब आदत रहती है, पता है किसी को कुछ, किसी को नहीं बोला तो भी सब देखेंगे अरे कौन है, कौन है, क्या है, क्या है। मतलब लोगों को बड़ी पंचायती रहती है दूसरों की लाइफ में, नहीं रखने का आपको पंचायती दूसरों की लाइफ में, ठीक है, आपको अपनी लाइफ पे ध्यान देने का। और एक सबसे बुरा कब लगता है पता है कि अगर आप किसी बेंच पे कॉर्नर पे बैठे हो और कोई आके बच्चा बोलता है अंदर जा, जो फील है ना उसमें कि भाई साहब एक तो अपन पहले से अंदर बैठे, मतलब बाहर बैठे, क्योंकि सबसे ज्यादा अच्छा लगता है जब आप कॉर्नर सीट पे बैठे हो, क्योंकि आप एक पैर बाहर भी रख सकते हो, ठीक है, आप एक पैर बाहर भी रख सकते हो, कभी भी उठ के जा सकते हो करके, ठीक है। और कोई आगे बोले अंदर जा तो बहुत बुरा लगता है। तो मुझे बताओ लॉ और एक्ट में क्या फर्क है? कौन बताने वाला है कि लॉ और एक्ट में क्या फर्क है? सर ये लॉ है और ये एक्ट है, बताओ बाबू बताओ। चलो हाँ भैया हाथ ऊपर किया, बताओ मुझे। ऑनलाइन वालों डोंट वरी, मैं आपको रिपीट करके सुनाऊंगा कि दीदी ने क्या बोला। हाँ, लॉ में सब कुछ आता है, rules, regulation, provision, case study, Act is a part of law. और कोई इधर से? हाँ, लॉ इंप्लीमेंटेशन करता है, एक्ट क्या करता है? Rules and regulation. और कोई इधर से? इधर से भी बता दो तो फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ सर आप बताइए। Law is a broader perspective. अच्छा, ब्रॉडर पर्सपेक्टिव के अंदर कोई पर्टिकुलर चीज होगा, दैट इज एक्ट। या सो यहां से एक चीज तो कंक्लूजन में कुछ निकलता है जो तीन चार लोगों ने आंसर किया, अभी बता रहे हो क्या? Different acts form law. Very good, बंदे ने इंग्लिश में बोला, देखो different acts form law, but बड़ा वाहियत बोला। चलो यस, ऑनलाइन वालों तुम भी लिखो एक्ट एंड लॉ में फर्क क्या है। चलिए हाँ उधर से लास्ट वाला बस, उसके बाद बताते हैं। Sorry, law is set of act, law is set of act, मतलब बंदा इंग्लिश में बोल रहा है, देखो law is set of act, और सोफिस्टिकेटेड वर्ड में उसने बोला कुछ ऐसा। और कोई? देखो इंग्लिश बोलने से कुछ नहीं होता है, ठीक है, बिकॉज वो इंग्लिश ही नहीं देखती है सिर्फ। हाँ ऐसा होता है ना, जैसे स्कूल स्कूल में कोई इंग्लिश बोलता है तो भाई साहब ऐसे लो, लोग उसकी तरफ देखते हैं, वाह बंदा क्या, या तो इंग्लिश बोलना चाहिए या फिर गिटार बजाना आना चाहिए करके, ठीक है, ऐसा होता है ना स्कूलों और कॉलेज में, ऐसा होता है ना। सीए की लाइफ में कुछ नहीं होने वाला। हाँ सब साथ में आ जाते हैं, वेरी गुड, बहुत अच्छी चीज है कि बहुत सारे बच्चों ने सही बताया, और ऑनलाइन वालों प्यारे प्यारे बच्चों तुमने तो एकदम ही सही बताया करके, ठीक है, तुमने तो मस्त बताया करके, ठीक है। अरे उधर नहीं देख, कोई नहीं दिख रहा, मैं कैमरे को देख के बोल रहा हूं करके, ठीक है, तो ये उधर पीछे देखते हैं, ऑनलाइन वाले जैसे इधर ही बैठे हैं। <laughs> अरे वो इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में बैठे हैं, तो तुम लोग भी ऐसा फील करो, एकदम मस्त लाइव वाला मजा आ जाएगा तुमको। तो लॉ में और एक्ट में क्या फर्क है? देखो पहली चीज तो ये है ना कि लाइफ में कहीं पे भी जब आप एक्ट लिखते हो ना, तो एक्ट में ए कैपिटल लिखना है, ठीक है, ए जो है वो कैपिटल लिखना है। कभी भी आप ये वाला एक्ट नहीं लिखोगे, ये वाला, ठीक है, ए छोटा लिखा मतलब ये शाहरुख खान वाला एक्ट हो जाएगा। तो आपको एक्ट में कभी भी ए छोटा नहीं लिखना है, ऑलवेज एक्ट में ए बड़ा लिखना है। अब ये लॉ और एक्ट में क्या फर्क है? मॉड्यूल को देख के पता चला हमको तो लॉ पढ़ना है, हम तो सोच के आए थे इनकम टैक्स एक्ट पढ़ेंगे, बट आज पता चला लॉ पढ़ना है। लॉ किसको बोलते हैं पता है? ये जो है ना लॉ एक वाइडर टर्म है, एक वाइडर टर्म है। इस लॉ के अंडर एक्ट भी आता है, इसके अंदर कुछ रूल्स भी आएंगे, कुछ नोटिफिकेशन भी आएंगे, कुछ सर्कुलर भी आएंगे, कुछ केस लॉज भी आएंगे। इन सबका जब स्टडी करेंगे ना, तब हम बोलेंगे हमने लॉ पढ़ा है। लॉ और एक्ट में फर्क है। देखो, लॉ का मतलब इंडियन क्रिकेट टीम की बात हो रही है, ये एक टीम है, ये एक टीम है, इंडियन क्रिकेट टीम की बात हो रही है। और इस टीम में देखिए रोहित शर्मा भी है, ये रोहित शर्मा है, ये विराट कोहली है, ये मान लो जसप्रीत बुमराह है करके, ठीक है, ये मान लो ऋषभ पंत है, ये बाकी वाले जो बॉलर है करके, ठीक है, बैट्समैन है। तो ये सबको जब मिलाते हैं ना, तब हम बोलते हैं कि इंडियन क्रिकेट टीम। तो हमेशा ध्यान रखना कि भैया जब भी बात करें कि हम इनकम टैक्स में क्या पढ़ने वाले हैं, हम लॉ पढ़ने वाले हैं। आप जीएसटी में भी लॉ पढ़ोगे, आप सिर्फ जीएसटी एक्ट नहीं पढ़ोगे, आप एक्ट के साथ साथ उसके रूल्स भी पढ़ोगे, कुछ नोटिफिकेशन सर्कुलर भी पढ़ोगे, कुछ केस लॉज भी पढ़ोगे, और ये सबका जब आप कंबाइन स्टडी करते हो ना, तब हम बोलते हैं कि हम लॉ पढ़ रहे हैं। तो हम जो पढ़ने वाले हैं वो लॉ पढ़ने वाले हैं। मैं एक्ट के बारे में भी जिक्र करूंगा, कभी कोई रूल्स के बारे में भी बताऊंगा, कभी कोई नोटिफिकेशन के बारे में भी बताऊंगा, सर्कुलर के बारे में भी बताऊंगा, केस लॉज के बारे में भी बताऊंगा, ये सब चीजों के बारे में बताऊंगा। सबसे पहला जो अपन पढ़ने वाले हैं इसमें, ये सब लॉ कैसे बनता है, तो लॉ में एक्ट भी है, रूल्स भी है, नोटिफिकेशन भी है, सर्कुलर भी है, केस लॉज भी है। तो सबसे पहले एक्ट में अपन पढ़ने वाले हैं income tax act, income tax act 1961। Income tax act 1961 है, ये मेन है, that is you can say that the Rohit Sharma, ये कैप्टन है, ये कैप्टन है जो पूरी टीम को लीड करने वाला है। तो ये जो है ना, ये कैप्टन है जो इस पूरी टीम को लीड करने वाला है। तो इनकम टैक्स एक्ट है वो 1961 है, और ये इनकम टैक्स एक्ट 1961, आप बोलोगे इतना पुराना है क्या? आंसर इज यस। आप देखोगे 40 साल वो वाले और 23 साल ये वाले, टोटल मिला के सीनियर सिटीजन हो गया है, 60 ईयर से ज्यादा हो गया है ना। तो भैया इनकम टैक्स एक्ट 1961 को ऑलरेडी 60 ईयर से ज्यादा हो चुका है। मैं बताऊं आगे जाके शायद इनकम टैक्स चेंज हो जाएगा, इस इनकम टैक्स एक्ट 1961 को रिप्लेस कर दिया जाएगा। अगर मान लो ये गवर्नमेंट रिपीट हो जाती है तो डायरेक्ट टैक्स कोड करके आने वाला है, जिसको डायरेक्ट टैक्स कोड बोला जाएगा, और वो बड़ा सिंपल रहेगा, इतना एग्जॉस्टिव नहीं रहेगा। आज आप देखोगे इनकम टैक्स एक्ट 1961 में कितनी सेक्शन रहेगी, आपको पता है? कोई एस्टिमेट लगा सकता है कितनी सेक्शन रहेगी इनकम टैक्स एक्ट 1961 में? हाँ चलो, ये इनकम टैक्स एक्ट 1961 है, मैं आपके सामने इनकम टैक्स एक्ट है वो बता देता हूं। ये इनकम टैक्स एक्ट 1961 कहां मिलेगा? इनकम टैक्स एक्ट 1961 मैं इनकम टैक्स की वेबसाइट पे गया, income tax India G O V dot in, देखिए यहां लिखा हुआ है टैक्स लॉस एंड रूल्स, उसमें एक्ट में सबसे पहले मैं एक्ट में गया और मैं एक्ट में जाके और यहां पे सबसे पहला इनकम टैक्स एक्ट 1961 पे गया। अब ये इनकम टैक्स एक्ट 1961 है ना, ये चालू होता है सेक्शन नंबर 1 से।
और सेक्शन नंबर वन बोलती है short title, extent and commencement, कि इसका नाम क्या है, ये कहां पे लगता है और ये चालू कब से हुआ, मींस ये एक्ट की एप्लीकेबिलिटी कहां से आती है करके, ठीक है। तो देखिए सबसे पहली सेक्शन होती है एक्ट की जो बताती है chapter number one, this act may be called as income tax act 1961, हम यही बोलेंगे इसको। It extend to whole of India including Jammu and Kashmir. ये इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर लिखा हुआ नहीं है, मतलब पूरे इंडिया पे लगेगा, Jammu and Kashmir is part of India, पूरे पे लगेगा। And save as otherwise provided in this act it shall come into force from first April 1962 से। मींस ये जो एक्ट है ये 1962 से लगेगा, इसका नाम है इनकम टैक्स एक्ट 1961, बट ये फर्स्ट अप्रैल 1962 से लगना चालू हुआ। ऐसा क्यों, मैं कल आपको पढ़ाऊंगा जब मैं प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर की बात कर रहा हूं तब मैं आपको बताऊंगा कि ये 62 से क्यों लगना चालू हुआ। 1961 से लगना चाहिए ना, फर्स्ट अप्रैल 2000, फर्स्ट अप्रैल 1961 से लगना चाहिए, नहीं ये 1962 से लगता है, फर्स्ट अप्रैल 1962 से। क्यों ऐसा, इसका मैं रीजन आपको कल बताऊंगा। This is the section number one. तो ऐसे चलते चलते बहुत सारी सेक्शन है और चलो अपन देखते हैं इसमें कितनी सेक्शन है, ढूंढ के देखते हैं एक बार, पता तो चले कि इनकम टैक्स एक्ट में सेक्शन कितनी है। तो इनकम टैक्स एक्ट में जो सेक्शन है उसके बाद कुछ शेड्यूल भी है, लास्ट सेक्शन है वो 298 है। इसकी जो लास्ट सेक्शन है ये रही 298। तो टोटल इनकम टैक्स एक्ट में 298 सेक्शन है, मींस सेक्शन नंबर वन से लेके और 298 तक की सेक्शन है वो इनकम टैक्स एक्ट में है। तो क्या हम ऐसा बोले कि सिर्फ 298 ही सेक्शन है? आंसर इज नो। इसका रीजन यह है कि इसमें अगर जैसे मैं आपको सेक्शन 35 की बात करूं ना, यहां पे मैं 35 की बात करता हूं, सेक्शन 35, तो 35 में ही बहुत सारी सेक्शन है, मतलब 35 नंबर एक सेक्शन हो गई, फिर 35 ए दूसरी सेक्शन, 35 ए बी तीसरी सेक्शन, 35 ए बी ए चौथी सेक्शन, 35 ए बी बी पांचवी सेक्शन, 35 ए सी उसके बाद 35 A D, 35 B, 35 C, 35 C C, ऐसा करते करते टोटल मिला के जो सेक्शन है ना वो 600 तक पहुंच जाती है। तो इनकम टैक्स में ऐसा नहीं है कि सिर्फ 298 सेक्शन है, नंबर वाइज 298 है, बट अगर आप 35 में देखोगे तो 35 में भी अलग अलग बहुत सारी 35 ए, 35 बी ऐसी ऐसी सेक्शन है, 35 ए बी है, 35 ए बी बी। तो इनकम टैक्स एक्ट है ना आज थोड़ा अस्त व्यस्त हो गया है करके, ठीक है, अस्त व्यस्त हो गया है। अब आप बोलोगे ऐसे क्यों आई सर ये सेक्शन, पहले जो है वो 35 ही था, बट क्या हुआ फिर और कुछ डालना पड़ा तो नई सेक्शन क्रिएट की। अब नई सेक्शन 298 के बाद तो क्रिएट कर नहीं सकते थे क्योंकि वो सेक्शन उसी पर्टिकुलर सेगमेंट की थी, तो उन्होंने 35 ए डाल दिया, फिर उन्होंने 35 ए बी डाल दिया, फिर ए बी ए डाल दिया, फिर ए बी बी डाल दिया। तो ऐसा करते करते इतनी सारी सेक्शन हो गई है, अप्रोक्स 600 के करीब इनकम टैक्स में सेक्शन है। और गवर्नमेंट चाहती है कि अब इसको थोड़ा इजी बनाया जाए, बहुत ज्यादा हौच-पौच हो गया है, बहुत ज्यादा चीजें हो गई है, इसको इजी बनाया जाए। तो इन फ्यूचर में जाके और इसकी जगह एक नया लॉ आएगा, आप देखोगे उस चीज को 2-3-4 साल में ये चीज हो सकती है, जब नया लॉ आएगा और उसको डायरेक्ट टैक्स कोड बोला जाएगा। और वो ये क्योंकि 60 साल पुराना लॉ है, अब 60 साल पुराना आप चीजों को जोड़ते गए, जोड़ते गए, जोड़ते गए, कुछ चीजें हटाते गए, तो सीक्वेंसिंग ऐसी हो गई है ना कि बहुत सारी जगह ऐसा लगेगा यार ऐसा कैसे है करके, ठीक है। बिकॉज आप देखोगे बहुत सारी सेक्शन में मैं ऐसे बताऊंगा कि मैंने एक सेक्शन बताई मान लो मैंने एक सेक्शन बताई फॉर एन एग्जांपल 32, तो 32, 32 ए बी है और उसके बाद में सीधा एसी है ही नहीं, सीधा 32 एडी है। अब आप बोलोगे एसी कहां गया इसके अंदर का करके, ठीक है, वो कुछ टाइम के लिए था फिर उसको हटा दिया गया। तो ऐसे एकदम सीक्वेंसिंग वाइज आज की डेट में नहीं है, बट मेरा कहना यहां पे यह है कि इनकम टैक्स लॉ एक्ट जो है उसमें अप्रोक्स 298 सेक्शन ऐसा लिखा हुआ है, बट अगर आप सेक्शन को अगर आप नंबर जोड़ने जाओगे तो टोटल मिला के 600 के करीब है वो अप्रोक्स सेक्शन हो जाती है इनकम टैक्स एक्ट में। तो ये बात हो रही है इनकम टैक्स एक्ट 1961 की। अब ये इनकम टैक्स एक्ट 1961 में हर चीज दे रखी है, हर चीज दे रखी है करके, ठीक है, कि भैया इनकम टैक्स किसको लगेगा, कैसे लगेगा, डेप्रीशिएशन कितना अलाउ होगा, किसको अलाउ होगा, वो सब चीजें दे रखी है। लेकिन है ना, इनकम टैक्स एक्ट जो है इसको सपोर्ट करने के लिए बनाए जाते हैं रूल्स। इनकम टैक्स एक्ट को सपोर्ट करने के लिए बनाए जाते हैं रूल्स। बट पहले अपन इनकम टैक्स एक्ट की ही बात करेंगे। देखो कोई भी एक्ट होता है ना, उस एक्ट के अंदर एक होता है सेक्शन। मुझे एक बात बताइए, आपने सेक्शन तो नाम सुना होगा ना, मुझे बताइए इसको कैसे रीड करेंगे। जैसे मान लो ऐसी एक चीज लिखी हुई है 15 3 6 और ई, इसको कैसे रीड करेंगे? किसी को फोन पे बताना है, किसी को फोन पे बताना है, आप कैसे बताओगे इसको? ऑनलाइन वाले बच्चों, किसी को फोन पे बताना है, कैसे बताओगे? Section 15 sub section 3 clause 4 clause 6 and, तो इसका मतलब ये बोला आप लोगों ने कि जो सबसे पहले लिखा हुआ है ये वाला, इसको मैं क्या बोलूं? इसको मैं सेक्शन बोल दूं। इसको मैं क्या बोलूं? इसको मैं सब सेक्शन बोल दूं। इसको मैं क्या बोलूं? क्लॉज बोल दूं। और इसको मैं क्या बोलूं? Sub clause. तो ये बात तो क्लियर हो गई कि जो सेक्शन होती है उसके बाद सब सेक्शन होती है, उसके बाद क्लॉज होता है, उसके बाद में सब क्लॉज होता है। लेकिन मुझे एक बात बताइए, जैसे मैंने ये एक सेक्शन लिखी सेक्शन 2 11, इसको कैसे रीड करेंगे? सेक्शन 2 क्लॉज 11 या सब सेक्शन 11? क्यों? हाँ, सेक्शन 2 11 को आप बोल रहे क्लॉज बोलो इसको। हाँ तो चलो इसको मैं क्लॉज बोल देता हूं, इसको सेक्शन, और इसको मैं बोल देता हूं क्लॉज। तो फिर मान लो सेक्शन 10 5 देर का, इसको क्या बोलूं? सेक्शन, इसको सब सेक्शन बोलूं? हाँ, राइट आंसर इज मैं इसको इनकम टैक्स में क्लॉज बोलूंगा।
तो जो आप एक्सेप्शन पढ़ के आए थे, क्या है ना, टू में ही ऐसा होता है करके, ठीक है, लॉ में पढ़ाया गया था फाउंडेशन में कि सेक्शन टू एक एक्सेप्शन है, क्या उसके साथ में जो भी लिखा हुआ है। हाँ अच्छा आज ही बताया, ओ भाई साहब, तो तो मैंने तो यहां पे टेन फाइव भी ले लिया। तो टेन फाइव जो है, अब आप बोलोगे कि सर इसमें तो क्लॉज बोले या सब सेक्शन बोले, एक काम करते हैं ना, इनकम टैक्स एक्ट पे ही चले जाते हैं। तो इनकम टैक्स एक्ट पे, यहां पे ये इनकम टैक्स एक्ट अपन देखते रहेंगे जब भी अपने को जरूरत पड़ेगी तब, इनकम टैक्स जीओवी डॉट इन पे है, और यहां पे सेक्शन टेन है, वो टेन देखते हैं, ये लो सेक्शन टेन, और ये सेक्शन टेन पे आ गए अपन, income not included in the total income. अब एक बात समझते हैं, क्या income tax India dot G O V dot in पे गए और सेक्शन टेन है। अब ये टेन जो है, एक बात बताओ, आप लॉजिकली चीजों को समझना करके, ठीक है, यहां पे सेक्शन टेन है, income not included in total income. Section ten का एग्रीकल्चर इनकम वन दे रखा है, तो आप क्या बोल रहे हो, सेक्शन टेन वन को मैं सब सेक्शन बोलूं? हाँ, मतलब आप तो अभी तक तो यही बोल रहे हो ना कि सब सेक्शन बोलो वन को, टू को भी सब सेक्शन बोलूं, टू ए को भी सब सेक्शन बोलूं, भाई वही हुआ ना, ten sub section two A. But इसके नीचे का एक्सप्लेनेशन देखो, एक्सप्लेनेशन टू ए के नीचे क्या दे रखा है, for the purpose of this clause. तो यहां तो ऐसा लिखना चाहिए ना, for the purpose of this subsection, क्योंकि टू ए के नीचे अगर कोई दे रखा है तो फिर यहां क्लॉज क्यों वर्ड यूज किया है, यहां तो सबसेक्शन लिखना चाहिए था। या फिर चलो एक और बताता हूं करके, ठीक है, बहुत सारी चीजें हैं अपने पास में। अब जैसे यहां टेन बड़ी लंबी सी है करके, ठीक है, बड़ी लंबी सी सेक्शन टेन है। अब देखिए ये टेन का फोर ई करके है, और फोर ई के नीचे क्या दे रखा है, फॉलोइंग क्लॉज फोर ई। यहां पे भी ये तो क्लॉज की बात कर रहा है हर जगह करके, ठीक है, ये जहां जहां चल रहा है या तो हर जगह क्लॉज क्लॉजेस की बात कर रहा है, ये तो क्लॉज की बात कर रहा है हर जगह। तो सेक्शन टेन भी क्या, टेन के साथ में जो लिखा है वो सब क्लॉज में जाएगा क्या? हाँ, हर जगह इसने तो क्लॉज की बात कर रखी है। ले देखो सेक्शन टेन का एट ए करके, and in this case the consultant, ये कंसल्टेंट के नीचे आप एक्सप्लेनेशन में जाओगे, इन दिस क्लॉज कंसल्टेंट का मतलब ये है, तो ये तो क्लॉज की बात कर रहे हैं यहां पे करके, ठीक है। तो कुल मिला के मुझे ये बताओ कब सेक्शन बोलना है, कब सब सेक्शन बोलना है और कब क्लॉज बोलना है। वो तो एक्ट बनाने वालों को पता है, हमको थोड़ी पता है भाई। चलो, कब सब सेक्शन बोलना है और कब क्लॉज बोलना है, एक चीज ध्यान रखना। देखो, अगर कोई भी ऐसी लिस्ट दे रखी है, जैसे मान लो ये एक लिस्ट दे रखी है आइटम की, भाई इतना करप्ट दिमाग नहीं होना चाहिए। एक आइटम की लिस्ट दे रखी है और मान लो इस लिस्ट में जैसे ये वन टू थ्री फोर फाइव है, और अगर इनका आपस में कोई भी इंटरलिंकेज नहीं है, मींस ये एक दूसरे से लिंक नहीं है, एक दूसरे से लिंक नहीं है, मींस नो लिंक है करके, ठीक है, इनका एक दूसरे से लिंक नहीं है, तो इसको बोला जाता है क्लॉज। जब एक दूसरे का लिंक नहीं है तो बोला जाता है क्लॉज। लेकिन अगर मान लो कोई ऐसी लिस्ट है, जैसे मान लो सेक्शन 15(1, 15(2, 15(3, 15(4, ऐसी लिस्ट दे रखी है एंड इसका एक दूसरे से लिंकेज है, एक दूसरे से लिंकेज है, तो इसको बोला जाता है सबसेक्शन। तो देखो, अगर कोई ऐसी लिस्ट दे रखी है जिसमें एक दूसरे का लिंक नहीं है, वहां पे आपको वर्ड यूज करना है क्लॉज है ये। और जब एक दूसरे का लिंक है, एक दूसरे पे डिपेंडेंट है चीजें, तो आपको वर्ड यूज करना है सबसेक्शन। इनकम टैक्स में सेक्शन नंबर टू जो है, जो टू आप हर जगह बोलते हो, टू एक डेफिनेशन की सेक्शन होती है। सेक्शन टू है ये। चलिए इनकम टैक्स एक्ट पे चला गया मैं, और इनकम टैक्स एक्ट पे जब मैं सेक्शन टू पे जाता हूं तो सेक्शन टू है वो डेफिनेशन की सेक्शन है। और जब डेफिनेशन की सेक्शन आप देखोगे, यहां पे हर एक डेफिनेशन अलग-अलग चीजों के बारे में बात करती है। जैसे टू वन में दे रखा है एडवांस टैक्स का मीनिंग क्या है, वो बात अलग हो गई। दूसरा एग्रीकल्चर इनकम का मीनिंग क्या है, वो बात अलग हो गई। उसके बाद उन्होंने दे रखा है अमलगमेशन का मीनिंग क्या है, उसके बाद दे रखा है एडिशनल कमिश्नर का मीनिंग क्या है। तो ये चीजों की मीनिंग दे रखी है, डेफिनेशन दे रखी है। अब एक डेफिनेशन दूसरी डेफिनेशन से लिंकेज नहीं है, यहां पे एक दूसरे का कोई लिंक ही नहीं है भाई। ऊपर वाली डेफिनेशन नीचे वाली डेफिनेशन, यहां पे कोई लेना देना ही नहीं है एक दूसरे का, लिंकेज है ही नहीं। इसके लिए यहां पे बोलते हैं हम क्लॉज। ऐसे का ऐसे सेक्शन नंबर टेन जो अभी मैंने आपको बताया, सेक्शन नंबर टेन है ना, वो बात करता है एग्जेम्प्ट इनकम की, कि कुछ इनकम ऐसी होती है जिसपे टैक्स लगता ही नहीं है, कुछ इनकम ऐसी होती है जिसपे टैक्स लगता ही नहीं है। तो सेक्शन टेन जो एक लिस्ट दे रखी है जिसका एक दूसरे से लिंकेज ही नहीं है, जिसका एक दूसरे से लिंकेज ही नहीं है। जैसे मैंने बोला एग्रीकल्चर इनकम टैक्स नहीं लगता, अभी आज ही अपन ने बात की थी कि एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं लगता, तो ये इन्होंने दे रखा है कि एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं लगता, तो ये पहली वाली बात हो गई। अब ऐसे का ऐसे आगे ऐसी बहुत सारी एग्जेम्पशन दे रखी है, जैसे अपन बात करेंगे इसमें से इंटरमीडिएट में कुछ कुछ आती है आगे एग्जेम्पशन। तो जैसे इंटरमीडिएट में यहां पे टेन टेन की बात कर रखे है कि अगर मान लो आपको कुछ पेंशन मिलती है, तो पेंशन पे, ग्रेचुइटी पे टैक्स नहीं लगता। तो यहां पे ग्रेचुइटी की बात की हुई है, यहां पेंशन की बात की हुई है, यहां लीव सैलरी की बात की हुई है। मतलब ये एग्जेम्पशन की एक लिस्ट दे रखी है जिसका एक दूसरे से कोई लिंकेज ही नहीं है, तो वहां पे आपको क्लॉज बोलना है। लेकिन जहां पे एक दूसरे का लिंकेज है वहां पे आपको क्या बोलना है? सब सेक्शन। क्या बोलना है? Sub section. तो इनकम टैक्स में सर ऐसी कौन-कौन सी जगह है जहां पे लिंकेज है और कौन-कौन सी जगह है जहां पे लिंकेज नहीं है? तो आपको क्या करने का, ऐसे याद रखने का कि एक तो सेक्शन नंबर 2 जो है वो है, एक इनकम टैक्स में सेक्शन नंबर 10 है और एक इनकम टैक्स में सेक्शन नंबर 47 है। ये तीन सेक्शन ऐसी है कि इसके साथ में जो भी लिखा होगा उसको हमेशा आप क्या बोलोगे? क्लॉज। क्या बोलोगे? क्लॉज। और इन तीन को छोड़ के बाकी जितनी भी सेक्शन है उसके साथ में जो भी लिखा होगा उसको आप क्या बोलोगे? Sub section. क्या बोलोगे? Sub section. अब एक चीज समझना, हमारे लॉ में पहले सेक्शन होती है, उस सेक्शन के अंडर सब सेक्शन होती है, उसके नीचे बहुत बार प्रोवाइजो लिखा होता है। प्रोवाइजो का मतलब क्या है, कोई बताएगा? एक होता है प्रोवाइजो और एक होता है एक्स, एक होता है एक्सप्लेनेशन। एक होता है प्रोवाइजो और एक होता है एक्सप्लेनेशन, दोनों में क्या फर्क है? एक होता है प्रोवाइजो, प्रोवाइजो या जिसको प्रोविजो भी बोल सकते हैं, बहुत सारे लोग प्रोविजो बोलते हैं, और प्रोवाइजो क्या होता है कोई मुझे बताएगा? लॉ में प्रोवाइजो या प्रोविजो? हाँ, हम्म, जोर से, हाँ भाई, एक होता है प्रोवाइजो और एक होता है एक्सप्लेनेशन, क्या फर्क है दोनों में कोई बताएगा? और इधर से हाँ, प्रोवाइजो मतलब एक्सेप्शन, जोर जोर से चिल्ला रहे उधर से बच्चे, पता नहीं कौन है। अच्छा, प्रोवाइजो का मतलब उन्होंने उधर से बार बार लोग बोल रहे हैं एक्सेप्शन करके, ठीक है। यहां से दीदी ने बोला कि प्रोवाइजो का मतलब उसमें कुछ कंडीशन दे रखी होती है, वो कंडीशन सेटिस्फाइड हुई तो ही वो सेक्शन एप्लीकेबल होगा, ऐसा इन्होंने बोला करके, ठीक है। प्रोवाइजो और एक्सेप्शन में क्या, सॉरी एक्सप्लेनेशन में क्या फर्क है? अपन एक काम करते हैं, सीधा एक्ट पे ही जाते हैं, और ये इनकम टैक्स एक्ट 1961 आया। अब ये इनकम टैक्स एक्ट 1961 है, इसमें अगर मैं गया इनकम टैक्स की वेबसाइट पे और यहां पे ऐसे ही मैंने एक रैंडमली सेक्शन डाली 50C करके, एक रैंडमली एक सेक्शन डाली 50C। 50C अगर इस सेक्शन में जाता हूं तो पहली चीज, ये सेक्शन है 50C, इस 50C का सबसेक्शन 1 पहले चालू होता है, और ये सबसेक्शन 1 जो है ना, इसके नीचे एक प्रोवाइजो है जिसका चालू होता है प्रोवाइडेड दैट। वो भैया ने वहां से जोर से चिल्लाया था प्रोवाइडेड दैट करके, ठीक है। उसके बाद दूसरा प्रोवाइजो चालू होता है, यहां पे देखोगे लिखा हुआ है प्रोवाइडेड फर्दर दैट। तीसरा प्रोवाइजो चालू होता है, उसके लिए क्या लिखा हुआ है, प्रोवाइडेड ऑल्सो दैट। चौथा प्रोवाइजो होगा तो क्या लिखा होगा भाई? पहला प्रोवाइजो जब सेक्शन के नीचे लिखा है उसमें लिखा है प्रोवाइडेड दैट, दूसरे में लिखा है प्रोवाइडेड फर्दर दैट, तीसरे में लिखा है प्रोवाइडेड ऑल्सो दैट। अच्छा, तो इन्होंने एक मतलब वो कौन सा एक आई थिंक फाउंडेशन में एक सब्जेक्ट होता है ना, लॉजिकल रीजनिंग, तो इन्होंने कैसे लगाया पता है कि पहले में प्रोवाइडेड दैट है, दूसरे में प्रोवाइडेड फर्दर दैट है, तीसरे में प्रोवाइडेड ऑल्सो दैट है, तो चौथा रहेगा प्रोवाइडेड फर्दर ऑल्सो दैट। क्या नॉलेज है यार, गजब लेवल का, क्या इंटरप्रिटेशन स्किल है। देखो हमेशा क्या होता है, पहला प्रोवाइजो होता है वहां लिखा होता है प्रोवाइडेड दैट। प्रोवाइजो किसके लिए डालते हैं? एक्सेप्शन के लिए। उधर से जो बोल रहे थे वो सही बोल रहे थे, एक्सेप्शन मतलब ये सेक्शन का कुछ एक्सेप्शन डालना है करके, ठीक है, कि भाई इस केस में ये ऐसा होगा या इस केस में ऐसा नहीं होगा करके, ठीक है, एक्सेप्शन डालना है तो they always put the proviso. इसको प्रोवाइजो या प्रोविजो बोला जाता है। फर्स्ट प्रोवाइजो होगा ना, उसमें हमेशा प्रोवाइडेड दैट लिखा होगा। सेकेंड प्रोवाइजो में प्रोवाइडेड फर्दर दैट लिखा होगा। थर्ड प्रोवाइजो में ऐसा जरूरी नहीं कि प्रोवाइडेड ऑल्सो लिखा हो, वहां थर्ड प्रोवाइजो में भी ऐसा हो सकता है प्रोवाइडेड फर्दर दैट लिखा हो सकता है। फोर्थ प्रोवाइजो में भी प्रोवाइडेड फर्दर दैट या प्रोवाइडेड ऑल्सो दैट वैसा है। फर्स्ट प्रोवाइजो में हमेशा लिखा होता है प्रोवाइडेड दैट, सेकंड में या तो फर्दर प्रोवाइडेड दैट करके, ठीक है, मींस प्रोवाइडेड फर्दर दैट या प्रोवाइडेड ऑल्सो दैट, और वैसे ही फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ प्रोवाइजो में हो सकता है। तो प्रोवाइजो का मतलब एक्सेप्शन, क्या भैया एक्सेप्शन, एक सेक्शन डाल दी बट उसकी कुछ एक्सेप्शन क्रिएट करनी है, उसके लिए कुछ एक्सेप्शन क्रिएट करनी है, तो उसके लिए वो लोग प्रोवाइजो डालते हैं। लेकिन एक कॉन्सेप्ट होता है एक्सप्लेनेशन। ये एक्सप्लेनेशन जैसे ये मान लिए एक्सप्लेनेशन दे रखी है यहां पे दो, एक्सप्लेनेशन वन और एक्सप्लेनेशन टू। एक्सप्लेनेशन का मतलब क्या होता है पता है? हाँ कोई बता दो। एक्सप्लेनेशन, किसी सेक्शन में एक्सप्लेनेशन डाल रखी है। हाँ हाँ हाँ,
मैंने पढ़ा, किसी और ने पढ़ा, दोनों अलग अलग मीनिंग समझ सकते हैं, बट एक्चुअली वो सेक्शन कहना क्या चाहता है दैट मेक्स।
एक्सप्लेनेशन किसको बोलेंगे कि अगर मान लो कोई सेक्शन है, उसमें कोई वर्ड यूज हुआ है, उस वर्ड का मीनिंग क्या है, उसको एक्सप्लेन करने के लिए एक्सप्लेनेशन डाली जाती है। जैसे ये जो सेक्शन यहां दिख रही है, ऑब्वियसली आपको बहुत छोटा छोटा आपको दिख नहीं रहा होगा, बट जैसे यहां एक्सप्लेनेशन नंबर वन दे रखी है कि for the purpose of this section valuation officer का मतलब क्या होगा, sale have shall have the same meaning as in clause number so and so of the wealth tax act, इन्होंने ऐसा दे रखा है। तो किसी भी चीज को अगर एक्सप्लेन करना है तो वो एक्सप्लेनेशन डालते हैं। तो एक सेक्शन है, उस सेक्शन के नीचे अगर कोई एक्सेप्शन डालनी है कि ये सेक्शन नहीं लगेगी इस केस में, या ये सेक्शन लगेगी इस मॉडिफिकेशन के साथ, या ये सेक्शन में ऐसा होगा कुछ, अगर मान लो उसका एक्सेप्शन डालना है तो वो डालेंगे प्रोवाइजो। और अगर उस सेक्शन में कोई ऐसा वर्ड यूज हुआ है, उस वर्ड को एक्सप्लेन करना है कि उस वर्ड का मतलब क्या होता है, तो वो डालेंगे एक्सप्लेनेशन। क्या डालेंगे? एक्सप्लेनेशन। तो अपने को समझ में आया, ये जैसे है सेक्शन, उस सेक्शन में सब सेक्शन भी हो सकती है। ऑब्वियसली सेक्शन में जैसे 50 सी का सब सेक्शन वन है, उसके बाद सब सेक्शन टू है करके, ठीक है। अब देखो इसमें कैसे पता चला कि वो सब सेक्शन वन है? आप ऐसा यहां पे भी तो क्लॉज हो सकता है, तुम मेरे से जिद कर सकते हो कि 50 सी सब सेक्शन वन ही कैसे बोल रहे हो, आप 50 सी क्लॉज नंबर वन क्यों नहीं बोल रहे हो? क्योंकि आप देखो ये लिंक है, ये वन जो है उसके बाद टू लिंक है उससे, क्योंकि टू में जाके पढ़ोगे तो क्या दे रखा है पता है, विदाउट प्रीजुडाइज। प्रीजुडाइज का मतलब होता है उसको हार्म किए बिना, बिना हार्म किए बिना, without prejudice to the provision of subsection one. यहां क्लियरली दे रखा है सबसेक्शन वन के उस सबसेक्शन वन को हार्म नहीं करना है, ये उससे रिलेटेड चीजें चल रही है, इसके लिए यहां सबसेक्शन बोलते हैं। तो कुल मिला के आपको अभी इतना डिटेल में ध्यान नहीं रखना है, आपको सिर्फ इतना ही ध्यान रखना है कि हम इनकम टैक्स में सेक्शन पढ़ेंगे और ये सेक्शन के साथ में जो लिखा होता है उसको सब सेक्शन बोलते हैं, सब सेक्शन के बाद में क्लॉज और क्लॉज के बाद में सब क्लॉज। लेकिन तीन एक्सेप्शन इनकम टैक्स में हमेशा ध्यान रखना, उसके साथ में जो भी लिखा होगा वो हमेशा क्या माना जाएगा, क्लॉज। कौन कौन सी सेक्शन? सेक्शन टू, टेन एंड 47। 2, 10 और 47। देखो क्लॉज कब बोलने का कि जब कोई लिस्ट दे रखी है उसका आपस में लिंक ही नहीं है, एक दूसरे से कोई भी लिंक नहीं है तो क्लॉज है, बट एक दूसरे से लिंक है तो उस पर्टिकुलर केस में क्या है, सब सेक्शन है, ठीक है। और बेटा सब सेक्शन जो सेक्शन होती है, सेक्शन होती है उसके नीचे एक तो होता है प्रोवाइजो, एक होती है एक्सप्लेनेशन। प्रोवाइजो का मतलब होता है एक्सेप्शन। एक्सेप्शन, गवर्नमेंट को जब भी एक्सेप्शन डालनी है तो वो प्रोवाइजो डालेंगे, और अगर उसको किसी को एक्सप्लेन करना है, किसी चीज को एक्सप्लेन करना है तो वो लोग एक्सप्लेनेशन है, वो एक्सप्लेनेशन पुट करते हैं। अब एक बात बताओ, ये इनकम टैक्स एक्ट 1961 है, ये तो बहुत पहले 1961 में बन गया था। अब एक बात बताओ, 1961 में जो लिखा होगा उसमें हो सकता है कुछ चीजें चेंज भी तो करनी पड़ती है, तो हर साल उस इनकम टैक्स एक्ट 1961 में अमेंडमेंट किए जाते हैं। क्या किए जाते हैं? और अमेंडमेंट किसके थ्रू किए जाते हैं किसी को पता है?
अमेंडमेंट है, वो अमेंडमेंट्स अगर कोई भी टैक्स लॉ में करना है, टैक्स लॉ में जैसे इनकम टैक्स एक्ट में अमेंडमेंट करना है या जीएसटी में अमेंडमेंट करना है, तो आपको पता है हर साल एक बजट आता है, याद है आपको? बजट आता है, और बजट होता है ना, बजट में एक पार्ट होता है जिसको बोला जाता है फाइनेंस बिल। क्या बोला जाता है? फाइनेंस बिल बोला जाता है। और फाइनेंस बिल 2023 अभी आया था, हाँ बोलो हाँ, फाइनेंस बिल 2023 आया था। और ये फाइनेंस बिल प्रेजेंट कौन करता है? बताओ बताओ कौन प्रेजेंट करता है? प्रेजेंटेड बाय फाइनेंस मिनिस्टर। और कौन है फाइनेंस मिनिस्टर अभी? निर्मला सीतारमण जी। अब एक बात बताओ, ये निर्मला सीतारमण जी ने ये बजट कब, कौन सी डेट को प्रेजेंट किया था? फर्स्ट 2023 को। तो देखो हर साल अगर टैक्स लॉ में अमेंडमेंट करने हैं तो टैक्स लॉ में अमेंडमेंट करने के लिए बजट आता है, बजट का एक पार्ट रहता है फाइनेंस बिल रहता है। जैसे फाइनेंस बिल 2023 ये निर्मला सीतारमण जी ने अपनी पार्लियामेंट में प्रेजेंट किया था फर्स्ट फेब 2023 को, इसको बोला जाता है फाइनेंस बिल। अब एक बात बताओ, जैसे ही बजट आ गया, बिल प्रेजेंट हो गया, उसके बाद क्या होता है पता है आपको? कुछ दिनों के बाद पार्लियामेंट में इस पे डिबेट होती है, डिस्कशन सेशन रखा जाता है, और डिस्कशन सेशन में बीजेपी वाले कुछ बोलते हैं, कुछ कांग्रेस वाले बोलते हैं, कुछ और लोग बोलते हैं, और बोलते नहीं नहीं ये वाला अमेंडमेंट सही नहीं है, इस अमेंडमेंट को हटाओ या इस अमेंडमेंट में ये मॉडिफिकेशन करो, ऐसा करो, वो अपने व्यूज देते हैं। डिबेट होती है, डिस्कशन होता है उस बिल पे जो बिल लाया गया था, और उसके बाद में उस बिल को दोनों हाउसेस से पास कराया जाता है, lower house and upper house. Lower house किसको बोला जाता है? लोकसभा को, और अपर हाउस राज्यसभा को। तो lower house Lok Sabha, upper house Rajya Sabha, दोनों से पास कराया जाता है, और पास कराने के बाद उस बिल को किसके पास भेजा जाता है? प्रेसिडेंट के पास। और प्रेसिडेंट जिस दिन उस पर साइन कर देते हैं उस दिन वो क्या बन जाता है पता है? फाइनेंस एक्ट 2023। पहले वो फाइनेंस बिल था, बिल बोला जाता है, और बिल जो है वो सबसे पहले प्रेजेंट किया जाता है फाइनेंस मिनिस्टर द्वारा फर्स्ट फेब 2023 को। कुछ दिनों बाद पार्लियामेंट में उस पर डिस्कशन होता है, डिस्कशन में आपस में लोग लड़ते हैं, और लड़ने के बाद वो लोग वहां से उस बिल को पास कराते हैं। पास कराने के बाद प्रेसिडेंट के पास भेजा जाता है। प्रेसिडेंट जिस दिन उस पर साइन कर देते हैं वो बन जाता है फाइनेंस एक्ट 2023। तो पहले उसको बिल बोला जाता है, उसके बाद जिस दिन साइन हो जाता है उस दिन उसको एक्ट बोला जाता है।
जिस दिन साइन हो जाता है उस दिन उसको एक्ट बोला जाता है। और मैं बता दूं, ये जो फाइनेंस एक्ट 2023 है, इसको हमारे प्रेसिडेंट ने साइन किया है 31 मार्च 2023 को। इस दिन उन्होंने साइन कर दिया 31 मार्च 2023, तो 31 मार्च 2023 को यह फाइनेंस एक्ट बन गया। पहले यह फाइनेंस बिल था और बिल है वो फर्स्ट फेब को ही आ जाता है और उसमें सब अमेंडमेंट होते हैं। अब आप बताओगे बिल कैसे आता है, तो चलो मैं आपके सामने बिल भी बता ही देता हूं कि फाइनेंस बिल 2023 कैसे लगता था, कैसा दिखता है। तो फाइनेंस बिल 2023 का ये पीडीएफ आ गया और ये फाइनेंस बिल 2023 कौन सी डेट को आया था? कौन सी डेट को आया होगा? अरे बोलो ना, कब? फर्स्ट फेब को आया होगा। तो ये फर्स्ट फेब को आया था फाइनेंस बिल। तो ये तुम्हारा फाइनेंस बिल है, ये देखिए फाइनेंस बिल है और ये फाइनेंस बिल जो है ये आगे जाके फाइनेंस एक्ट बन जाता है। और ये कौन सी डेट को लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया था, डेट देखिए फर्स्ट फेब 2023 को। तो फर्स्ट फेब 2023 को ये बिल लाया गया, लोकसभा में लाते हैं, वहां निर्मला सीतारमन जी प्रेजेंट करती है, उसके बाद में इस पे डिस्कशन वगैरह होता है। अब आप बोलोगे फाइनेंस बिल में होता क्या है? फाइनेंस बिल जो है वो फाइनेंस बिल आप बोल रहे हो उसमें होता क्या है? इसमें है ना जितने भी लॉ के चेंजेस है वो चेंजेस इसमें होते हैं। कि जैसे मान लीजिए अपन ये डायरेक्ट टैक्स की बात करते हैं कि डायरेक्ट टैक्स में क्या क्या अमेंडमेंट करना है, तो यहां पे देखिए इनकम टैक्स में क्या क्या अमेंडमेंट करना है, तो अमेंडमेंट करो सेक्शन 2 में कुछ अमेंडमेंट है, अमेंडमेंट करना है सेक्शन 9 में, अमेंडमेंट करना है सेक्शन 10 में, अमेंडमेंट करना है सेक्शन 10 डबल ए में। तो ऐसे इनकम टैक्स के अमेंडमेंट जो होते हैं वो सब इसमें आते हैं। तो इनकम टैक्स में टोटल इन्होंने जो अमेंडमेंट किए थे वो टोटल अमेंडमेंट देखोगे 122 अमेंडमेंट तो इनकम टैक्स में किए। उसके बाद में क्या इनडायरेक्ट टैक्सेस में क्या क्या चेंज करना है, तो कस्टम की सेक्शन 25 में अमेंडमेंट करना है, सेक्शन 127 सी में अमेंडमेंट करना है, कस्टम टैरिफ में ये अमेंडमेंट करना है, जीएसटी में ये अमेंडमेंट करना है। तो जितने भी अमेंडमेंट होते हैं ना वो अमेंडमेंट यहां से होते हैं, फाइनेंस बिल में होते हैं। तो ये तो रहा तुम्हारा फाइनेंस बिल करके जो फर्स्ट फेब को प्रेजेंट किया था, बट पहले उसको बिल बोलते हैं। जिस दिन प्रेसिडेंट उस पर साइन कर देंगे वो क्या बन जाएगा, फाइनेंस एक्ट बन जाएगा। क्या बन जाएगा, एक्ट। तो अगर आपको अब मैं फाइनेंस एक्ट बता देता हूं कि फाइनेंस एक्ट एक्ट 2023 का पीडीएफ, तो फाइनेंस एक्ट 2023 का पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो यहां पे ये आया, टैक्स कॉर्नर करके एक वेबसाइट है उस पे आया, और उस पे अगर मैं पीडीएफ इस पे शायद है नहीं पीडीएफ, बट मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि फाइनेंस एक्ट 2023 है, ये कौन सी डेट को नोटिफाई हुआ, जैसे ही प्रेसिडेंट साइन कर देते हैं, और प्रेसिडेंट ने इस पे साइन किए थे 31 मार्च 2023 को। तो 31 मार्च 2023 को जैसे ही प्रेसिडेंट ने इस पे साइन कर दिए, ये तुम्हारा फाइनेंस एक्ट बन गया, और फाइनेंस एक्ट बनने के बाद इसके अमेंडमेंट एप्लीकेबल हो जाते हैं फर्स्ट अप्रैल से। जितने भी अमेंडमेंट हुए ना वो अमेंडमेंट सब फर्स्ट अप्रैल से एप्लीकेबल हो जाते हैं, जो जो चेंजेस थे वो सब फर्स्ट अप्रैल से एप्लीकेबल हो जाते हैं। एक बात बताऊं आपको, आपको पता है साल में कितनी बार बजट आता है?
एक बार या दो बार? हाँ, एक बार या दो बार। फाइनेंस बिल भी एक ही आता है और उसी का फाइनेंस एक्ट बन जाता है। लेकिन एक चीज समझना, जिस ईयर में इलेक्शन होता है उस ईयर में दो बार बजट आता है। अगर आपको याद रहेगा थोड़ा बहुत तो लास्ट इलेक्शन कौन से ईयर में था? 2019 में। तो 2019 में दो बजट आए थे। एक तो बजट आया था इलेक्शन से पहले फर्स्ट फेब 2019 को, और उस टाइम फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे अरुण जेटली जी, बट उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, तो उनकी जगह टेम्पररी फाइनेंस मिनिस्टर बनाया गया था पीयूष गोयल जी को। और पीयूष गोयल जी ने, पीयूष गोयल जो है उन्होंने ये बजट प्रेजेंट किया था पहला वाला। और ये पहला वाला जो बजट प्रेजेंट किया था ना, इसको बोला गया था फाइनेंस बिल नंबर 1 2019। और बेटा ये फाइनेंस बिल नंबर 2019 था, और उससे जो एक्ट बना उस एक्ट को बोला जाता है फाइनेंस एक्ट नंबर 1 2019। अब आप बोलोगे कि ये इलेक्शन से पहले वाला है। अब इलेक्शन से पहले एक बजट आता है, लेकिन फिर गवर्नमेंट बन जाती है, गवर्नमेंट के बाद वापस से बजट आता है। ऐसा क्यों? रीजन इज बीइंग कि आप सोचिए, ये जो बजट लाया, ये बजट फर्स्ट फेब को लाया, और ये बजट एप्लीकेबल कौन से पीरियड से कौन से पीरियड तक होता है पता है? फर्स्ट अप्रैल 2019 से लेके और तीस मार्च, सॉरी इकतीस मार्च दो हजार, टू थाउजेंड ट्वेंटी तक रहेगा ये। तो फर्स्ट अप्रैल 2019 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 तक एप्लीकेबल होगा, उस पीरियड के लिए ये होता है। तो लॉजिकली सोचिए, मई में इलेक्शन का रिजल्ट आता है, तो मई 2019 में अगर बीजेपी की जगह कांग्रेस की गवर्नमेंट आ जाती तो वो बोलते कि हम भाई इनके बनाए बजट को हम क्यों फॉलो करें, हम इनके बजट, बनाए बजट को या इन्होंने जो चीजें चेंज की है उसको हम क्यों फॉलो करें, हम तो हमारे हिसाब से बनाएंगे। तो इसके लिए क्या होता है, ये पहला बजट इलेक्शन से पहले आता है, इसको बहुत बार इंटरिम बजट भी बोला जाता है। प्रैक्टिकल लाइफ में इसको बहुत बार इंटरिम बजट भी बोला जाता है करके, ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ, जैसे इलेक्शन हो गए और इलेक्शन होने के बाद बीजेपी की वापस गवर्नमेंट आ गई, और बीजेपी की वापस गवर्नमेंट आई तो उस टाइम उन्होंने दूसरा बिल और लेके आए जिसको बोला जाता है फाइनेंस बिल नंबर 2 2019, और ये आया था in the month of the July 2019 में। जुलाई में जब सरकार बन गई बीजेपी की, तो सरकार बनने के बाद ये वापस से एक बिल आया और ये बजट जुलाई 2019 में आया, और इसी का जब फाइनेंस एक्ट बना तो उसको बोला जाता है फाइनेंस एक्ट नंबर 2 2019। तो अगर कोई पूछे आपसे कि साल में बजट कितनी बार आता है, तो एक ही बार आता है, लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है, कौन सा वाला ईयर? Election year. Election year में दो बजट आएंगे, एक इलेक्शन से पहले वाला और एक इलेक्शन के बाद वाला। तो अगर गवर्नमेंट चेंज होती है तो नई गवर्नमेंट दूसरा बजट लेके आएगी, और गवर्नमेंट चेंज नहीं होती तो भी दूसरा बजट वापस आता है। 2019 में ऐसा हुआ था। तो अगर आप इनकम टैक्स की वेबसाइट पे जब जाएंगे ना कभी, अगर आपको जाना नहीं है, मैं आपको इनकम टैक्स की वेबसाइट उतना ही देखना है जितना मैं आपको यहां पे दिखा रहा हूं करके, ठीक है, उससे ज्यादा आप देखने की कोशिश ना करिएगा, ठीक है। तो यहां पे अगर आप एक्ट की बात करोगे, इनकम टैक्स एक्ट 1961, तो income tax act 1961 as amendment by finance act, अब आप देखोगे तो 2019 अगर आप देखोगे तो नंबर 1 और नंबर 2 दो फाइनेंस एक्ट आए थे उसमें करके, ठीक है, बिकॉज वहां पे दो फाइनेंस एक्ट आए थे, दो बजट बने थे। तो ये तो बात हो गई इनकम टैक्स एक्ट की और फाइनेंस एक्ट की। तो आपको अगर लॉ पढ़ना है तो किन किन चीजों का नॉलेज होना चाहिए, एक तो एक्ट है, तो इनकम टैक्स एक्ट 1961 है, अब उसमें जो अमेंडमेंट करने हैं वो किसके थ्रू होते हैं, फाइनेंस एक्ट के थ्रू। अब एक बात बताओ, ये रूल्स क्या होता है, कोई बताएगा रूल्स? रूल्स, रूल्स क्या होता है? Rules, rules, income tax act हो गया, उसमें चेंज करना है तो फाइनेंस एक्ट के थ्रू। रूल्स क्या होते हैं? हाँ बोलो, क्या सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर होती है रूल्स को बनाने की? हाँ, उसको बदलने के लिए लोकसभा राज्यसभा को नहीं पूछना पड़ेगा, रूल्स को सीधा बदल सकते हैं, ऐसा इनका कहना है। और कोई रूल्स क्या होते हैं? एक बात बताऊं, इंडिया में टैक्सेस लेने के लिए अपनी फाइनेंस मिनिस्ट्री होती है, उस फाइनेंस मिनिस्ट्री में दो रेवेन्यू के बोर्ड होते हैं, बोर्ड दो होते हैं, मतलब दो लोग मैनेज करते हैं पूरे टैक्स स्ट्रक्चर को। एक का नाम है सीबीडीटी, सीबीडीटी का फुल फॉर्म होता है central board of direct taxes, और ये जो लोग मैनेज करते हैं ना, ये जो लोग मैनेज करते हैं वो पूरा इनकम टैक्स मैनेज करते हैं। इनकम टैक्स मैनेज करती है सीबीडीटी। और एक होता है तुम्हारा सीबीआईसी, और ये सीबीआईसी वाले जो है ये लोग आपका मैनेज करते हैं जीएसटी, कस्टम वगैरह ये मैनेज करते हैं। इसके बारे में आपको आईडीटी के टीचर बताएंगे। मैं आपको सीबीडीटी की बात कर रहा हूं। ये सीबीडीटी है ना, ये इनकम टैक्स को पूरा मैनेज करती है। अब है ना, सीबीडीटी को कुछ रूल्स बनाने का पावर दे रखा है। रूल्स कौन से? जैसे बहुत बार सेक्शन है ना, वो सेक्शन में ये लिखा होगा, जैसे मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, छोटा सा एग्जांपल इधर देखिए कि डेप्रीशिएशन की रेट क्या है इनकम टैक्स में। डेप्रीशिएशन की रेट मैं आपको बताऊं, डेप्रीशिएशन की रेट अपन पढ़ेंगे, जैसे कंप्यूटर है तो कंप्यूटर पे डेप्रीशिएशन कौन सी रेट से लेते हैं पता है? 40% की रेट से। कंप्यूटर पे डेप्रीशिएशन 40% होता है, हर साल 40% डेप्रीशिएशन मिलता है कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे 40%।
लेकिन क्वेश्चन ये आता है सर ये 40% रेट से डेप्रिसिएशन मिलता है, ये कहां लिखा हुआ है? इनकम टैक्स एक्ट में ऐसा नहीं लिखा। इनकम टैक्स एक्ट में क्या लिखा हुआ है पता है? कि depreciation is allowed at prescribe rate, और ये प्रिस्क्राइब करती है सीबीडीटी। सीबीडीटी को ये पावर दे रखा है, क्या लॉ में एक पावर दे रखा कि डेप्रीशिएशन आपको अलाउ होगा, कौन सी रेट से वो सीबीडीटी प्रिस्क्राइब कर सकती है, तो सीबीडीटी उसको प्रिस्क्राइब करती है रूल्स के माध्यम से। तो रूल्स जो होते हैं वो रूल्स क्या होते हैं, एक्ट को सपोर्ट करने के लिए रूल्स बनाए जाते हैं। एक और एग्जांपल लेता हूं, जैसे आपने सुना होगा हर साल इनकम टैक्स रिटर्न भरना पड़ता है। इनकम टैक्स रिटर्न के बारे में सुना आपको पता है? आईटीआर, या आईटीआर, वेरी गुड, क्या नॉलेजेबल लोग हैं ITR. So no, it's not income tax, it's, it's ITR. So yeah, it's ITR. So you know people have to file the ITR, but in ITR there are different different form of the ITR. You, you know that? You know that there is a ITR 1, ITR 2, ITR 3, ITR 4. There are different different ITR ना। आपको पता है आईटीआर के अलग-अलग फॉर्म आते हैं। जैसे किसी की इनकम सैलरी की है तो उसको आईटीआर 1 भरना है, किसी की इनकम मान लो बिजनेस की है तो उसको आईटीआर 4 भरना है। लेकिन ये कहां लिखा हुआ है कि इसको कहां आईटीआर भरना है, कौन सा भरना है, ये रूल में दे रखा है। इनकम टैक्स एक्ट में सिर्फ ये दे रखा है कि भाई असेसी है, उसकी इनकम इससे ज्यादा है, उसको income tax, income tax return file करना पड़ेगा इन द प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म। तो ये जितना भी प्रिस्क्राइब किया जाता है ये कहां किया जाता है, रूल्स में किया जाता है। ये जितना भी प्रिस्क्राइब किया जाता है वो आपके रूल्स में किया जाता है, और रूल्स में दे रखा है कि भैया आपको इनकम टैक्स रिटर्न कौन सा फाइल करना पड़ेगा। गाइस मुझे एक बात बताइए, इस सब्जेक्ट में हम क्या करने वाले हैं? चलो ये तो अपनी बात हो गई कि कौन-कौन पावर वगैरह दे रखी है। आपको क्या लगता है इस सब्जेक्ट में, इसका नाम क्या है, इनकम टैक्स, इसमें हम क्या करने वाले हैं, इस सब्जेक्ट में हम करेंगे क्या? आपको क्या लगता है क्या करने वाले हैं इस इस सब्जेक्ट में? इस सब्जेक्ट में हम क्या करने वाले हैं? हाँ, इस सब्जेक्ट में बड़ा सिंपल सी चीज है क्या हम क्या करने वाले हैं, किसी भी पर्सन की पहले तो इनकम निकालेंगे। क्या निकालेंगे? इनकम, और फिर उस इनकम पे क्या निकालेंगे? टैक्स। यही करने वाले हैं। मींस जो हम करने वाले हैं वो इस सब्जेक्ट का नाम है, क्या है? Income tax. तो इस सब्जेक्ट में हम क्या करने वाले हैं भाई, अगले 70 दिन पढ़ने वाले हैं, तो 70 डेज तक हम करेंगे क्या? तो 70 डेज तक हम इस सब्जेक्ट में इनकम निकालेंगे और उस पर क्या निकालेंगे? टैक्स निकालेंगे। तो इनकम कैसे निकालते हैं, टैक्स कैसे निकालते हैं, वो हम सीखने वाले हैं। तो एक लाइन छोड़ के लिखिए, in this subject, in this subject we have to calculate, in this subject we have to calculate, in this subject we have to calculate total income, total income and tax liability of person.
We have to calculate total income and tax liability of person. Total income and tax liability of person. Sir कैसे निकालेंगे इनकम? इनकम कैसे निकालेंगे किसी की? तो देखो इधर ध्यान दो, जैसे सबसे पहले हम लिखेंगे जिस पर्सन की इनकम निकाल रहे हैं उसको बोला जाता है नेम ऑफ असेसी। क्या असेसी का नाम क्या है? उसके बाद हम यहां पे लिखेंगे प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस एंड असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस। ये क्या है अभी थोड़ी देर आधे घंटे बाद समझ में आ जाएगा। प्रीवियस ईयर क्या होता है, असेसमेंट ईयर क्या होता है, वो अपने को समझ में आ जाएगा। हम यहां पे करेंगे computation of total income. Total income कि किसी की इनकम कैसे निकालते हैं। तो इनकम निकालने के लिए लॉ मेकर्स ने क्या कर रखा है पता है कि जो तुम्हारी इनकम होती है ना उसको फाइव हेड में बांट रखा है। फाइव हेड, हेड का मतलब होता है पांच अलग अलग सेगमेंट में बांट रखी है इनकम को। क्यों बांट रखी है, कैसे बांट रखी है, सब समझेंगे। जो इनकम होती है ना उसको पांच अलग अलग हेड में बांट रखी है। सबसे पहले एक हेड होता है जिसको बोला जाता है income from salary. Very good, तुमको कैसे पता रही है सब, किसने बताया था? Income from salary. तो सबसे पहला जो हेड होता है जिसको बोला जाता है income from salary, salary head में इनकम जाती है। सैलरी हेड के बाद एक दूसरा हेड होता है जिसको बोला जाता है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। क्या हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है वो इस हेड में जाएगी। तीसरा होता है income from business and profession, अगर आपके बिजनेस एंड प्रोफेशन की इनकम है वो इस हेड में जाएगी। उसके बाद में एक हेड होता है इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन, के जो कैपिटल गेन की इनकम है वो इस हेड में जाएगी। और उसके बाद एक लास्ट हेड होता है income from other sources, other sources, इसकी इनकम आपके इस हेड में जाएगी। और इसकी जो टोटल करते हैं ना इसको बोला जाता है ग्रॉस टोटल इनकम। क्या बोला जाता है? जिसको हम शॉर्ट में बोल सकते हैं जीटीआई। क्या बोल सकते हैं? जीटीआई, ग्रॉस टोटल इनकम। तो इनकम को पांच अलग अलग हेड में डाला हुआ है। ये अलग अलग हेड में डालने के पीछे का रीजन क्या है पता है? कि हर हेड का कंप्यूटेशन का मेथड अलग है। जैसे सैलरी की इनकम का मेथड अलग है, या हाउस प्रॉपर्टी की इनकम कैलकुलेट करने का मेथड अलग है, बिजनेस की इनकम कैलकुलेट करने का मेथड अलग है, कैपिटल गेन का अलग है, अदर सोर्सेज का अलग है। तो एक तो रीजन यह है कि इनकम को कैलकुलेट करने का मेथड अलग अलग है। क्या हाउस प्रॉपर्टी की इनकम कैसे निकालनी है वो अपन सीखेंगे, तो इसके लिए अलग अलग बा, बांटा है। और दूसरी चीज, बहुत सारी इनकम पे टैक्स रेट अलग अलग है। जैसे ये कैपिटल गेन हेड की जो इनकम रहती है ना उसमें टैक्स लगता है कहीं पे बीस परसेंट, कहीं पे दस परसेंट, ऐसा अलग अलग रेट से टैक्स लगता है।
तो कुछ हेड ऐसे है जिसकी टैक्स रेट अलग अलग है, इसके लिए उन्होंने इनकम को पांच टॉपिक में डिवाइड कर दिया, पांच हेड में डिवाइड कर दिया, और इसकी टोटल होती है, इसको बोला जाता है gross total income. And guys ये ग्रॉस टोटल इनकम में से आपको कुछ डिडक्शन लेस करने को मिलते हैं, आपको कुछ डिडक्शन लेस करने को मिलते हैं, उसको बोला जाता है डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स ए। यूसी का मतलब अंडर चैप्टर सिक्स ए करके कुछ डिडक्शन होते हैं, और उस डिडक्शन को लेस करने के बाद जो भी आपके पास बचता है ना, इसको बोला जाता है टोटल इनकम। या तो आप टोटल इनकम बोल सकते हो या फिर इसको बोलते हैं नेट टैक्सेबल इनकम। और ये वाली इनकम है ना, इस पे टैक्स लगता है। अब आप बोलोगे ये डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स ए क्या होता है? जैसे आपने कहीं ना कहीं टीवी वगैरह में सुना होगा कि आप लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी में पैसा डालो आपको डिडक्शन मिलेगा। आपने सुना होगा हेल्थ इंश्योरेंस लो आपको डिडक्शन मिलेगा। आपने सुना होगा पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दो आपको डिडक्शन मिलेगा। कोई देता नहीं है करके, ठीक है, बट पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दो तो आपको डिडक्शन मिलेगा। आप आजकल ई व्हीकल खरीदो, इलेक्ट्रिक व्हीकल अगर लोन पे खरीदते हो तो इंटरेस्ट का यहां पे डिडक्शन मिलेगा। तो क्या होता है, ये छूट मिलती है, इसको छूट बोला जाता है या डिडक्शन बोला जाता है। तो इतना आप यहां पे डिडक्शन ले लो और बाकी बचेगा इस पे आप टैक्स भरो। तो ऐसे अपन किसी भी असेसी की टोटल इनकम निकालेंगे। असेसी का नाम लिख लिया, प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर लिख लिया, टोटल इनकम इसकी कैसे निकालेंगे, तो पांच हेड की इनकम की टोटल कर दो, उसमें से डिडक्शन अगर मिल रहा है तो वो लेस कर दो, और जो भी बचेगा वो आपकी नेट टैक्सेबल इनकम या फिर टोटल इनकम बोला जाएगा। तो जस्ट नेक्स्ट लाइन में लिखो computation of total income. Next line में ये एज इट इज कॉपी करो। अपन बहुत बेस से पढ़ेंगे, आराम से पढ़ेंगे, आप पांच छह दिन मुझे दीजिए, उसके बाद आपकी इस सब्जेक्ट पे ग्रिप बननी चालू हो जाएगी। इसको एज इट इज कॉपी कर दीजिए। Name of the assessee, A S S E S S double E. मैं वापस लिख लूं असेसी की स्पेलिंग, मेरे को राइटिंग सुधारने में दो दिन लगेगा, हाँ, क्योंकि नई नई जगह है ना, तो ऐसा वो टेबल ऊपर नीचे वगैरह वैसा वाला। ऐसा तुम्हारे साथ नहीं होता? होता है या ना यार, मेरी भी बहुत खराब है राइटिंग सच्ची। बट आपको पता है जो दिल से अच्छे लोग होते हैं उनकी राइटिंग खराब होती है, ऐसा होता है। क्या बोल रहे हो? इसलिए मेरी खराब है। टैक्स लाइबिलिटी, इसको नेट टैक्सेबल इनकम बोलते हैं। फिर इस पे टैक्स निकालेंगे ऑनलाइन वाले, उसको बोलेंगे अपन टैक्स लाइबिलिटी। ये नेट टैक्सेबल इनकम है, फिर इस पे टैक्स निकालेंगे, उसको बोलेंगे टैक्स लाइबिलिटी।
हाँ हाँ, गवर्नमेंट सब्सिडी तो कब देती है कि जैसे आपने कोई असेट खरीदी तो उसका आधा पैसा दे देगी गवर्नमेंट, या फिर आप जो गैस सिलेंडर खरीदते हो उस पर सत्तर रुपए का subsidy, it is called government grant. तो गवर्नमेंट ग्रांट टैक्सेबल होता है या नहीं वो अपन आगे पढ़ेंगे, बट मैं बता दूँ गवर्नमेंट ग्रांट है वो टैक्सेबल नहीं होता जो वेलफेयर के लिए है। जैसे कहीं पे बाढ़ आ गई, किसी का घर टूट गया और गवर्नमेंट ने पैसा दिया, वो टैक्सेबल नहीं है। बट बिजनेस में अगर गवर्नमेंट कोई ग्रांट मिलता है, गवर्नमेंट सब्सिडी मिलती है, तो वो टैक्सेबल होता है। चलिए बोलो डन। अदर सोर्सेज इनकम, देखो इसमें क्या होता है ना, हाँ, पहले एक बार कर लो, बोलो झालं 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 ही बोलते हैं, झालं या संपलं, दोनों ही बोलते हैं ना, संपलं। यहां पुणे में पता है हर कोई मराठी ही बोलता है, अगर क्वेश्चन हिंदी में पूछो तो भी महाराष्ट्र में आंसर करेगा। मेरे को सीखना पड़ेगा यार, मेरे को आता कितना है पता है महाराष्ट्रियन मराठी में, मुझे झाला आता है, झाला है ना, तो मेरी मजाक उड़ा रहे हो, ठीक है, जो मेरी मजाक उड़ाएगा ना उसको बहुत बुरी बीवी मिलेगी या बुरा हस्बैंड मिलेगा और रोज दारू पी के आएगा। ये, ये बोलती है मैं तो साथ में बैठ के पीऊंगी उसके। <laughs> मैं पता किसकी, मैं कुछ नहीं बोला, मन की बात है। हाँ चलो डन। ऑनलाइन वाले बच्चों, अंडर चैप्टर सिक्स में इनकम टैक्स में कुछ चैप्टर है तो उसमें से ये चैप्टर नंबर सिक्स ए के कुछ डिडक्शन होते हैं। अंडर चैप्टर सिक्स ए सिक्स ए के डिडक्शन होते हैं। अब आपको पहले ही दिन समझ में नहीं आएगा ये अंडर चैप्टर में क्या क्या आता है, इसके लिए बहुत टाइम लगेगा। सैलरी पढ़ेंगे उसको कम से कम छह से सात दिन पढ़ेंगे, हाउस प्रॉपर्टी चार पांच दिन पढ़ेंगे, बिजनेस है वो कम से कम सात से आठ दिन पढ़ेंगे, कैपिटल गेन है वो सात से आठ दिन पढ़ेंगे, अदर सोर्सेज है वो चार से पांच दिन पढ़ेंगे। हाँ तो ऐसा होते होते सेवेंटी डेज हो जाएगा, ठीक है। चलो अब एक और चीज समझना सर, ये इनकम जो है आप बोल रहे हो पांच हेड में जाती है, सैलरी में, हाउस प्रॉपर्टी में, बिजनेस में, कैपिटल गेन में, अदर सोर्सेज में। कैसे पता चलता होगा कि कौन सी इनकम कौन से हेड में जाती होगी? जैसे आपकी कोई इनकम हुई, आपको कैसे पता चलता होगा कि आपकी इनकम इसमें जाएगी, इसमें जाएगी, इसमें जाएगी, इसमें जाएगी या इसमें जाएगी? कैसे पता चलता होगा? कुछ ना कुछ तो ऐसी बेसिक चीजें होती होगी। अब एक बात समझना, होता क्या है कुल मिला के ये जो पांच चीजें हैं ना, ये पांच घर है, ये पांच घर है। क्या है पांच घर?
ये जो पांच है, ये पांच हेड मतलब पांच घर है। अब इसको मैं कॉपी मार देता हूं फटाफट, मेरे पास तो देखो ना फटाफट घर भी बना सकते हैं। एक बन गया, दो बन गया, तीन बन गया, चार बन गया एंड पांचवा भी बन गया। ये पांच घर है। अब एक बात बताऊं, ये पांच हेड है, ठीक है, ये पांच हेड है। पहला है इनकम फ्रॉम सैलरी, दूसरा house property, business profession, capital gain और अदर सोर्सेज। अब देखना, आपके पास में मान लो एक बंदा आया जिसके पास बहुत पैसा है, बहुत पैसा में अपार पैसा, गले में ऐसे बहुत दो तीन चैन डाल के आया, मोटी मोटी होती है ना वो, ठीक है, गले में चैन डाल के मोटी मोटी एकदम भाई बंदा आया है, ठीक है, और वो आके बोलता है, आप सीए बन गए और आपको आके बोलता है मेरी यार बहुत इनकम है करके, ठीक है। तो वो बोलता है हमारा बहुत इनकम है, हमारा दो चार गाला है वो भाड़े पे दे रखा है, गाला मतलब दुकान, दुकान है या गोडाउन है, वेयर हाउस है, घर भाड़े पे दे रखा है, हमारा बिजनेस भी है, हम बिजनेस भी करता है, स्मगलिंग का बिजनेस भी करता है, कट्टा वट्टा भी बेचता है करके, कट्टा समझते हो ना, बंदूक बंदूक भी बेचता है, बहुत सारा बिजनेस है, इलीगल भी है, लीगल भी है। उसके साथ में बोलता है हमने कुछ प्रॉपर्टी अभी बेची है, शेयर मार्केट में भी हम ट्रेड करता है, शेयर भी बेचता है, हमको डिविडेंड भी मिलता है, बैंक से इंटरेस्ट भी मिलता है, हमने कल लॉटरी लगाई थी गणपति बाप्पा मोरिया मंडल में, लॉटरी भी खुल गई। अब एक बात बताओ, यहां पांच हेड है, आपको कैसे पता चलेगा कि उसकी बेचारे की इतनी सारी इनकम है, वो कौन से हेड में ले जाके रखे? क्योंकि हर हेड में टैक्स रेट अलग अलग होता है, हर हेड का कंप्यूटेशन का सिस्टम अलग अलग होता है। तो क्या होता है पता है, हम सबसे पहले इनकम को लेके जाते हैं पहले हेड में, और पहले हेड में जब जाते हैं ना तो यहां पे जाके और दरवाजा नॉक करते हैं, यहां पे जाके दरवाजा नॉक करते हैं। क्या करते हैं? दरवाजा नॉक। ये घर का एक दरवाजा है, इसको नॉक करते हैं और बोलते हैं हम इनकम लेके आए हैं, अंदर आने दो ना, हम इनकम लेके आए हैं। दरवाजा नॉक कर रहे हो, हम इनकम लेके आए हैं, आप हमको इस घर में आने दो ना। तो अंदर से एक आवाज आती है, अंदर से एक आवाज आती है, ये इतने अश्लील बच्चे हैं ना करके, ठीक है, लॉजिक को समझो, सच में ऐसा होता है, ठीक है। आप इनकम को लेके गए इस पहले घर में, तो पहले घर में जैसे ही लेके गए ना, अंदर से एक आवाज आई, और वो अंदर से आवाज आई कि क्या ये इनकम जो हुई है, ये इनकम एम्प्लॉय एम्प्लॉयर के रिलेशनशिप की वजह से हुई है क्या? ये जो इनकम आपको हुई है, क्या ये एम्प्लॉय एम्प्लॉयर के रिलेशनशिप की वजह से हुई है क्या? क्या आप एम्प्लॉय हो क्या? एम्प्लॉय का मतलब जॉब करता है जो, क्या ये एम्प्लॉय एम्प्लॉयर के रिलेशनशिप की वजह से इनकम हुई है क्या? आप बोलते हो कि यस, ये इनकम एम्प्लॉय एम्प्लॉयर के रिलेशनशिप की वजह से हुई है, तो इस घर का दरवाजा खुल जाता है और ये इनकम इस घर में चली जाती है।
तो ये घर का दरवाजा तब खुलता है जब इनकम है वो एम्प्लॉय एम्प्लॉयर के रिलेशनशिप की वजह से हुई है, मींस मास्टर सर्वेंट रिलेशनशिप की वजह से हुई है। जैसे मान लो हमारे यहां पे एक बंदा है जो काम करता है श्री करके, तो श्री हमारा एम्प्लॉय है। अब श्री को जो भी सैलरी मिलती है, अगर ये सैलरी कौन से हेड में टैक्सेबल होगी, सैलरी हेड में जाएगी, because this income is due to the employee employer relationship. लेकिन मान लो ये दरवाजा नहीं खुलता, अगर ये दरवाजा नहीं खुला तो आप उस इनकम को लेके अगले दरवाजे पे जाओगे, अगले घर पे जाओगे करके, ठीक है। अगर एक दरवाजा नहीं खुला तो आप हार थोड़ी मानोगे, ठीक है, आप अगले घर पे जाओगे, अगले दरवाजे पे गए और अगला दरवाजा जाके नॉक किया, क्या बोला हम आ गए हैं करके, ठीक है। तो अंदर से एक आवाज आएगी, अरे भाई आवाज तो आप बाहर हो अभी, ठीक है भाई साहब, ऑनलाइन वालों माफ करना मुझे, ठीक है, मैं इतना ऐसा नहीं सोच रहा हूं। अगले दरवाजे पे गए, आपने बाहर से नॉक किया, अंदर से आवाज आई, अरे भाई आवाज निकालनी नहीं है, ठीक है। अंदर से एक आवाज आई और अंदर से पूछा गया कि क्या जो इनकम हुई है, क्या आपके पास हाउस प्रॉपर्टी है क्या, और आप उसके ओनर हो क्या, या हाउस प्रॉपर्टी है एंड आप उसके ओनर हो क्या, उससे ये इनकम हुई है क्या? जैसे आपने बोला कि यस, हम एक हाउस प्रॉपर्टी है, हाउस प्रॉपर्टी हमारे पास है और हम उसके ओनर है और हमको उससे इनकम हुई है, रेंटल इनकम हुई है, तो ये दरवाजा खुलेगा, अदरवाइज ये दरवाजा नहीं खुलेगा। तो इस हेड में इनकम हाउस प्रॉपर्टी हेड में कौन सी जाती है पता है? अगर आपका हाउस प्रॉपर्टी का रेंट आया तो। जैसे मान लो मेरा एक घर है मुंबई में, मैं तो अब पुणे में रह रहा हूं, तो मुंबई का घर मैं भाड़े पे देके आया हूं किसी को, ठीक है, मैं भाड़े पे देके आया हूं, तो मुंबई के घर का मुझे जो भाड़ा मिलता है वो भाड़ा मेरे इस हेड में जाता है, क्योंकि हाउस प्रॉपर्टी और मैं उसका ओनर हूं। अब एक बात समझना, उसके बाद में अगर यहां पे भी दरवाजा नहीं खुलता तो आप अगले घर में जाओगे, और अगले घर में जब इनकम लेके गए तो उधर से पूछा जाता है कि क्या बाबू आप बिजनेस कर रहे हो या कोई प्रोफेशन कर रहे हो, उससे इनकम हुई है क्या? आप बोलते हो कि हाँ हाँ ये तो बिजनेस एंड प्रोफेशन की वजह से हुई है, मैं बिजनेस कर रहा हूं, मैं प्रोफेशन कर रहा हूं, उससे इनकम हुई है, तो वो इस घर में चली जाएगी। और अगर इसका भी दरवाजा नहीं खुलता तो आप जाओगे इसके अगले घर कैपिटल गेन में। कैपिटल गेन में यह पूछा जाता है क्या आपके पास कोई कैपिटल असेट थी जिसको आपने बेचा है क्या? जैसे कैपिटल असेट थी उसको आपने बेचा है क्या? जैसे घर है मेरा, घर कैपिटल असेट होती है, घर को मैंने बेचा तो जो पैसा आया वो इस हेड में कैपिटल गेन में जाएगा। या मेरे मेरे पास शेयर्स थे किसी कंपनी के, रिलायंस के शेयर मैंने बेच दिए, कैपिटल असेट बेच दी, उससे जो पैसा आया वो कैपिटल गेन हेड में जाएगा, तो इसका दरवाजा खुलेगा। और मैं बताऊं अगर यहां पे भी नहीं जाती तो अगले घर का दरवाजा ही नहीं है।
अगले घर का दरवाजा ही नहीं है, तो इनकम ले जाके कहां फेंक दो? लास्ट वाले घर में, जिसका दरवाजा ही नहीं है करके, ठीक है। जैसे आपकी लॉटरी लग गई, अब एक बात बताओ, लॉटरी लगी, वो लॉटरी क्या सैलरी में जाएगी या नहीं जाएगी? नहीं, सैलरी एम्प्लॉय एम्प्लॉयर से थोड़ी हुआ है। क्या हाउस प्रॉपर्टी है क्या? बिजनेस है क्या? कैपिटल गेन है क्या? नहीं, कहां जाएगा? अदर सोर्स से। आपको बैंक से इंटरेस्ट मिला, बैंक से इंटरेस्ट मिला। अब जब बैंक से इंटरेस्ट मिला, क्या ये सैलरी है, हाउस प्रॉपर्टी है, बिजनेस है, कैपिटल गेन है? नहीं, तो कहां ले जाने का? अदर सोर्सेज। ये सब इनकम आपकी अदर सोर्सेज। अब जैसे मान लो क्या हुआ पता है तुमको, आपके बैंक में किसी ने पैसा जमा करा लिया, आपके बैंक में किसी और ने पैसा जमा करा लिया, अब आपको पता ही नहीं पैसा कहां से आया है। आपसे पूछा गया ये पैसा कहां से आया, बोला आ, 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 पता नहीं मुझे कहां से आया। जब कहां से आया पता ही नहीं करके, ठीक है, तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होता है पता है, वो इनकम कहां जाएगी? अदर सोर्सेज में। और मैं बताऊं, अगर कोई ऐसा कैश क्रेडिट है जो आपके बैंक में आया, पैसा आया और आप बता ही नहीं पा रहे हो ये पैसा कहां से आया करके, ठीक है, तो वो पहली चीज तो अदर सोर्सेज में जाता है और उस पर टैक्स कितना लगता है पता है आपको? मैं जस्ट आपको बता रहा हूं, इस पे टैक्स कितना लगता है पता है? इस पे टैक्स रेट रहती है सिक्सटी परसेंट की, अदर सोर्सेज पे नहीं, उस वाले कैश क्रेडिट पे सिक्सटी परसेंट की टैक्स रेट। उसमें है ना सरचार्ज भी लगता है पंद्रह परसेंट टोटल मिला के, मतलब पच्चीस परसेंट सरचार्ज है, तो साठ पे पच्चीस परसेंट मतलब पंद्रह परसेंट, और हेल्थ एंड एजुकेशन से four percent, seventy eight percent, seventy eight percent government को भरना पड़ेगा अगर आपके बैंक में कोई पैसा आया और आप आ, आ कर रहे हो, ठीक है, तो आप ये आ आ कर रहे हो ना, ठीक है, तो उस पर्टिकुलर केस में आपको सेवेंटी एट परसेंट टैक्स भरना पड़ेगा। आप बोलोगे इतना खराब चीज क्यों लाया सेवेंटी एट परसेंट टैक्स, और सीए फाइनल में जाके पढ़ोगे दस परसेंट पेनल्टी भी लगती है, तो कुल मिला के एटी एट परसेंट, बारह परसेंट मिल जाएगा। जाओ जाओ बिस्किट खाओ करके, ठीक है, तो बारह परसेंट बच जाएगा। ये क्या हुआ था पता है तुमको? ये हुआ था डीमोनेटाइजेशन के टाइम। डीमोनेटाइजेशन जब हुआ इंडिया में दो हज़ार सोलह में, तब क्या, उससे पहले क्या था कि अगर आप कुछ चीजें बता नहीं पाते कि ये पैसा कहां से आया, तो पहले टैक्स लगता था तीस परसेंट, सिर्फ टैक्स लगता था तीस परसेंट, छूट जाते थे, तीस परसेंट टैक्स भरो खत्म। तो लोगों ने डीमोनेटाइजेशन के टाइम पे क्या दिमाग लगाया कि अपने पास जो कैश है ना, अपन चुपके से जाएंगे बैंक में जमा करा के आ जाएंगे और रिटर्न में तीस परसेंट टैक्स भर के और खुश हो जाएंगे, बोलेंगे हमको पता नहीं कहां से आया था। तो अरुण जेटली जी ने उसी टाइम लॉ में अमेंडमेंट कर दिया और बोला अच्छा ऐसा करोगे लो करके, ठीक है, तो अट्ठासी परसेंट के करीब टैक्स लग जाता है, अठहत्तर परसेंट टैक्स रेट है, दस परसेंट और पेनल्टी लगती है, मींस आपके पास बारह परसेंट मिलेगा जिससे आप बिस्किट वगैरह खा सकते हो करके, ठीक है, तो उतना आपको मिलेगा, वो अदर सोर्सेज में जाएगा। तो कुल मिला के इस सब्जेक्ट में हम करने वाले क्या है ना, वो मैं बता रहा हूं कि इस सब्जेक्ट में हम किसी भी पर्सन की इनकम निकालेंगे, उस इनकम पे टैक्स निकालेंगे, बस, उससे अलावा कुछ नहीं करने वाले।
अगले 70 दिन तक सिर्फ यही करने वाले हैं। क्या निकालने वाले हैं? इनकम और उसके बाद टैक्स। ये तो अपने को पता ही था, नाम ही सब्जेक्ट का इनकम और टैक्स। तो इस सब्जेक्ट में हम ये करने वाले हैं। बट ये इनकम निकालने के लिए, टैक्स निकालने के लिए आपको किस चीज का नॉलेज होना चाहिए? इनकम टैक्स लॉ का नॉलेज होना चाहिए। किसका नॉलेज होना चाहिए? इनकम टैक्स लॉ का। और लॉ में क्या क्या आएगा? एक्ट आएगा, रूल्स आएगा, सर्कुलर आएगा, नोटिफिकेशन आएगा, केस लॉज आएगा। तो लिखो ना नेक्स्ट लाइन में, लिखो नेक्स्ट लाइन में, लिखो नेक्स्ट लाइन में, for computation of total income, for computation of total income, for computation of total income and tax liability, for computation of total income and tax liability, we should have knowledge of, we should have knowledge of income tax law. We should have knowledge of income tax law. For computation of total income and tax liability, we should have knowledge of income tax law. Now एक लाइन छोड़ के लिखिए, source of income tax law, S O U R C E, source, source of income tax law, source of income tax law. Means income tax law कहां कहां से आएगा, किस किस को जोड़ के इनकम टैक्स लॉ बनेगा? तो source of income tax law में फिर पॉइंट नंबर 1 लिखिए, income tax act 1961, income tax act 1961, point number 1, source of income tax law में सबसे पहले लिखिए income tax act 1961, income tax act 1961, full stop. लिखिए, it is the main source of income tax law, it is the main source, it is the main source of income tax law, it is the main source of income tax law, full stop. It provide, it provide, it provide, इसमें क्या प्रोवाइड कर रखा है? It provide determination of total income, it provide determination of total income, it provide determination of total income, comma tax liability, comma tax liability, etcetera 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 etcetera, full stop. Full stop के बाद लिखिए, इसी में लिख रहे हो सेम पॉइंट में, it is applicable, it is applicable, it is applicable, it is applicable to whole India, it is applicable to whole, W H O L E, whole India, it is applicable to whole India, and it is applicable from 1st April 1962, and it is applicable From 1 April 1962, full stop, done. उसके बाद पॉइंट नंबर 2 लिखिए, इनकम टैक्स रूल्स 1962। पॉइंट नंबर 2 लिखिए, income tax rules. Point number 2 लिखिए, income tax rules 1962, income tax rules 1962, और डैश करके लिखिए, लिखिए income tax act, income tax act empowered, empowered, empowered की स्पेलिंग क्या है? E M P O W E R E D, income tax empowered CBDT, CBDT, और ब्रैकेट में लिख लीजिए central board of direct taxes, central board of direct taxes, CBDT. तो आपने क्या लिखा? Income tax act empowered CBDT to make rules, income tax act empowered CBDT to make rules, to make rules, full stop. Rate of depreciation, rate of depreciation, comma, all forms, जितने भी फॉर्म होते हैं, form, all forms, F O R M S, all forms, comma, valuation, valuation, like आप ऐसा लिख सकते हैं, आपने वैल्यूएशन लिख लिया क्या? हाँ, valuation rules of perquisite, valuation rules, valuation rules, valuation rules of perquisite, P E R Q U I S I T, perquisite, valuation rules of perquisite, S I T E, perquisite, perquisite होते हैं ना, perks, perquisite, valuation rules of perquisite, etcetera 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 provided in rules, etcetera etcetera provided in rules. अब आप बोलोगे परक्यूजिट क्या होता है? परक्यूजिट क्या होता है पता है आपको? परक्यूजिट मतलब कुछ ऐसा बेनिफिट, फायदा। जैसे आपको पता है आप कहीं जॉब करते हो, आपके भैया कहीं जॉब करते हैं किसी कंपनी में, तो आपको पता है उस कंपनी ने बहुत बार गाड़ी दे रखी होती है आपके भैया को कि चलो गाड़ी यूज करो, घर पे मजे करो, गाड़ी ले जाओ, घूमने जाओ। वो गाड़ी की वैल्यू कितना बेनिफिट है वो उसको टैक्सेबल करना पड़ेगा, उसको परक्यूजिट बोला जाता है। या आपको घर रहने को दिया फ्री में, कंपनी का घर है, आपने देखा होगा बहुत बार कंपनी ने घर दिया, तो कंपनी ने घर दिया तो उस पर भी टैक्स लगता है, उसको बोला जाता है परक्यूजिट। तो उसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे? जैसे बहुत बार क्या होता है, आपके भैया या आपकी सिस्टर कहीं जॉब करती है, उसको खाना मिलता है ऑफिस में। अब ऑफिस में खाना मिल रहा है, उस खाने का बेनिफिट भी टैक्सेबल होगा। वो कैसे टैक्सेबल होगा? उसके लिए वैल्यूएशन रूल्स है परक्यूजिट्स के, वो सब इनकम टैक्स रूल्स में दे रखा है 1962 में। और नेक्स्ट लिखिए point number third, that is finance act, finance act 2023। फाइनेंस या फाइनेंस जो बोलना है वो बोलो। सोफिस्टिकेटेड वाले लोग इसको फाइनेंस बोलते हैं आजकल, ठीक है, बट हम जैसे गरीब लोग विदर्भ में रहने वाले क्या बोलते हैं? फाइनेंस। क्या बोलते हैं? फाइनेंस। फाइनेंस एक्ट 2023। इसमें लिखिए डैश करके, every year, every year finance minister present finance bill in the parliament. Every year finance minister present, every year finance minister present finance bill in the parliament, in the parliament, which contain various amendment, which contain, which contain various amendment, various amendment, various amendments to be made in direct and indirect taxes, which contain various amendment to be made in direct, in direct and indirect taxes, various amendment to be made in direct and indirect taxes. इन दो बार हो गया ना, हाँ, to be made in direct and indirect taxes, indirect taxes, full stop, full stop, indirect taxes, full stop. Finance Bill 2023, Finance Bill 2023, Finance Bill 2023 was presented by Nirmala Sitharaman. Finance Bill 2023 was presented by Nirmala Sitharaman, Nirmala Sitharaman on 1st Feb 2023, on 1st Feb 2023, full stop. As soon as, as soon as, as soon as bill passed by parliament, as soon as, as soon as bill passed by parliament, passed by parliament, passed by parliament, and after received approval from, after received approval from president, after received approval from president, it become Finance Act 2023. It become, after received approval from president, it become Finance Act 2023. Finance Act 2023.
Full stop. Finance bill 2023, finance bill 2023, finance bill 2023 became Finance Act, B E C A M E, became Finance Act 2023 on 31st March 2023. Finance Bill 2023 became Finance Act 2023 on 31st March 2023. On 31st March 2023. Full stop. Done. उसके बाद फोर्थ पॉइंट लिखिए, नोटिफिकेशन। फोर्थ पॉइंट लिखिए। हाँ नहीं, ऐसा जरूरी नहीं। लास्ट ईयर थर्टीएथ मार्च को अप्रूवल मिला था, उसके पहले साल 27 मार्च को मिला था, इस बार थर्टी फर्स्ट मार्च को मिला है। सो ऐसा जरूरी नहीं कि प्रेसिडेंट वेट करेगी, ठीक है, या प्रेसिडेंट जो है वो वेट करेगी कि नहीं थर्टी फर्स्ट मार्च आया आज सुबह एलो साइन कर लेते, ऐसा नहीं। बहुत बार ऐसा होता है, जल्दी भी होता है, 27 मार्च को भी हो जाता है, कभी 26 मार्च को भी, बट इस बार ऐसा हुआ कि थर्टी फर्स्ट मार्च को ही प्रेसिडेंट ने साइन किया था, ठीक है। नेक्स्ट लिखिए नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशन हाँ हो सकता है अप्रैल में भी, अप्रैल में भी हो सकता है। पहले तो अप्रैल में ही होता था। जब पहले क्या होता था, पहले बजट पता 28 मार्च को आता था, तो 28 मार्च को बजट आता था, तो बहुत बार साइन करते करते प्रेसिडेंट को अप्रैल मई में चला जाता था, और जिससे एक दो महीने तो चले ही जाते थे कि अमेंडमेंट का इफेक्ट आएगा या नहीं आएगा। तो इसके लिए फिर अरुण जेटली जी ने बजट को चेंज किया। आप देखोगे ना, बीजेपी से पहले बजट हमेशा 28 फरवरी को प्रेजेंट होता था, लास्ट डेट ऑफ द फेब को। फिर इन्होंने बीजेपी ने आके चेंज किया, जिससे क्या होता है ना कि मार्च तक सब कंप्लीट कर लो काम, तो फर्स्ट अप्रैल से अपना सब काम चालू हो जाए। और जो बजट में जो पैसा अलग-अलग सेगमेंट को अलॉट होना है, क्योंकि बजट में बाकी सब चीजें भी तो होती है कि रेलवे को इतना पैसा जाएगा, उसको इतना पैसा जाएगा, तो बहुत बार प्रेसिडेंट साइन करते करते जून में चला जाता था, मई जून में चला जाता था, जिसको अलोकेशन होना है उसको होता ही नहीं था। इसके लिए इन्होंने फिर क्या किया कि इसको फाइनल करो और थर्टी फर्स्ट मार्च तक इसको साइन करके कंप्लीट कर दो, जिससे कि फर्स्ट अप्रैल को पूरा काम अपना चालू हो जाए, ठीक है। हाँ सॉरी सॉरी
इसमें जो भी अमेंडमेंट अभी बोल दिया फर्स्ट फरवरी को, तो और अमेंडमेंट।
हाँ देखो ऐसा जरूरी नहीं कि फर्स्ट फरवरी को जो फाइनेंस मिनिस्टर ने बिल बना था वो का वो फाइनेंस एक्ट बनेगा, ऐसा जरूरी नहीं है। फाइनेंस एक्ट में बहुत सारे डिफरेंसेस रहते हैं और ऐसा हर बार होता है, ऐसा हर बार होता है करके, ठीक है। फाइनेंस बिल अलग था और फाइनेंस एक्ट में और भी कुछ अलग है करके, ठीक है, ऐसा होता है। क्योंकि क्या होता है ना, बहुत बार फाइनेंस बिल तो ला लिया कि ये अमेंडमेंट करेंगे, फिर उसको लगा नहीं यार ये तो गड़बड़ है, इसमें कुछ चेंज करना चाहिए, ये अमेंडमेंट नहीं लाना चाहिए करके, ठीक है। तो फिर लास्ट में जाते जाते एक्ट बनते बनते उसको चेंज कर देते हैं और एक्ट में वो चीजें नहीं होती, ऐसा होता है। तो ऐसा जरूरी नहीं कि फाइनेंस बैक, फाइनेंस बिल में जो था वो as it is finance act में आएगा, दैट इज नॉट necessary. वहां पे फाइनेंस एक्ट में हो सकता है कुछ चीजें अलग हो, कुछ चीजें एडिशन हो, कुछ चीजें डिलीशन हो, बट पार्लियामेंट में जो पास होगा एक बार वो वो ही जाके प्रेसिडेंट साइन करेगा। तो एक बार पास हो गया उसके बाद वही जाके प्रेसिडेंट साइन करेगा, ठीक है। लिखिए आपने क्या लिखा, नोटिफिकेशन लिखो, it is issued by central government, लिखो it is issued by central government slash CBDT, it is issued by central government slash CBDT to give effect of amendments, to give effect of amendment To give effect of amendments और, और टू गिव इफेक्ट ऑफ, और to give effect of provision of the act, to give effect of the provision of the act, to give effect of the provision of the act, full stop. It is binding, it is binding to assessee as well as department. It is binding to assessee as well as department. सब पे बाइंडिंग है, ऐसा नहीं कि नहीं नहीं हम तो नहीं मानेंगे, ऐसा नहीं होता। नोटिफिकेशन आपको मानना पड़ता है। नेक्स्ट लिखिए सर्क्यूलर, नेक्स्ट लिखिए सर्क्यूलर, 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 सर्क्यूलर्स, और सर्क्यूलर्स के पास में लिखिए, लिखिए circular are issued by CBDT, circulars are issued by CBDT, circulars are issued by CBDT to clarify the meaning, to clarify the meaning of certain provision, to clarify the meaning of certain provision, full stop, full stop. It is binding to income tax department, it is binding to income tax department but not binding to assessee, but not binding to assessee. It is binding to, it is binding to income tax department but not binding to assessee. देखो सर्कुलर ऐसे है ना, क्लेरिफिकेशन है, ये आपको बाइंडिंग नहीं करते, डिपार्टमेंट को बाइंड करेंगे। आपको मानना है तो मानो, नहीं मानना तो कोई बात नहीं। नॉर्मली आपके फायदे के लिए होते हैं तो सब लोग मान लेते हैं, बट अगर नहीं मानना है तो आप उसको चैलेंज कर सकते हो, बट वो आप पे बाइंडिंग नहीं होते, डिपार्टमेंट पे बाइंडिंग होते, डिपार्टमेंट पे बाइंडिंग होंगे ही होंगे करके, ठीक है। चलिए अब अपन सबसे पहली इनकम टैक्स की एक सेक्शन पढ़ने वाले हैं आज, और सबसे पहली सेक्शन पढ़ने वाले हैं सेक्शन नंबर फोर, सेक्शन नंबर फोर, और सेक्शन नंबर फोर है वो चार्जिंग सेक्शन है, चार्जिंग सेक्शन। तो लिख लीजिए, एक बार आप लिख लीजिए, फिर मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा। लिखिए section number four, charging section, charging, C H A R G I N G, charging section of income tax, charging section of income tax. अब ये चार्जिंग सेक्शन क्या बोलती है, एक बार लिख लीजिए, लिखिए income tax is charge, income tax is charge for every assessment year, every assessment year, income tax is charged for every assessment year. It is charged, it is charged on every person, every person. Income tax is charged for every assessment year, full stop. It is charged on every person. It is charged, charged on total income, total income earn, E A R N E D, total income earned by person, by person in previous year. It is charged on total income earned by person in previous year, and tax is charged, and tax is charged, tax is charged at the rate prescribed in Finance Act. Done. This is the charging section of income tax. This is the charging section of income tax. तो चार्जिंग सेक्शन इनकम टैक्स का क्या है? तो देखिए, हाँ अमर बोल रहा है, एक ऑनलाइन का बच्चा अमर पूछ रहा है कि क्या प्रेसिडेंट है वो साइन करने से मना कर सकते हैं क्या? क्या बोला नहीं करूंगा साइन करके, भागो यहां से करके, ठीक है। नहीं होता अमर ऐसा, बिकॉज क्या होता है ना, प्रेसिडेंट नॉर्मली रूलिंग गवर्नमेंट का ही होता है, और अगर रूलिंग गवर्नमेंट का नहीं भी है तो भी प्रेसिडेंट नॉर्मली ऐसा नहीं बोलेगा कि फाइनेंस एक्ट है उसमें मैं साइन नहीं करूंगा, क्योंकि गवर्नमेंट के अभी इंडिया में प्रेसिडेंट के पास में नो डाउट पावर बहुत है, हो सकता है गवर्नमेंट को हटा भी दे, बट नॉर्मली ऐसे केसेस में उसको साइन करना पड़ता है। अपन इंडिया में क्या बोलते हैं कि इंडिया इज अ डेमोक्रेसी, और डेमोक्रेसी में हमने जो इलेक्ट करके लोगों को भेजा है उनका राज है। प्रेसिडेंट है वो एक स्टेम माना जाता है करके, ठीक है, कि उसको जैसा बोला जाएगा, जैसा गवर्नमेंट ने बोला है वैसा वो करेगा। तो normally in the practical life ऐसा नहीं होता है करके, ठीक है। चलिए, किसी ने ये बोला कि सर सर्कुलर है वो बाइंडिंग क्यों नहीं होते? क्योंकि सर्कुलर है वो क्लेरिफिकेशन है। बहुत बार ऐसा होता है आपको लगता है कि यार ये क्लेरिफिकेशन सही नहीं है, अपने काम का नहीं है, तो आप नहीं फॉलो करो ना। एक एग्जांपल लेता हूं आपको सर्कुलर्स के बारे में, उसके बाद मैं इस पार्ट पे आता हूं। जैसे हम आगे जाके पढ़ेंगे एक जगह कि मान लो आपका प्रोफेशनल फीस है, एक जैसे सीए है, उसने प्रोफेशनल फीस का बिल बनाया, एक लाख रुपए का प्रोफेशनल फीस है, और उस पे जीएसटी लगाया है अठारह हजार का। अब एक बात समझना, टोटल एक लाख अठारह हजार है, वो पे करना है क्लाइंट को, क्लाइंट सीए को टोटल एक लाख अठारह हजार पे करेगा। अब एक बात समझना, ये सीए है और ये क्लाइंट है, और क्लाइंट को एक लाख अठारह हजार पे करना है। अब क्लाइंट क्या करता है, इसका टीडीएस काटता है। टीडीएस काटना पड़ता है, जब आप सीए को पेमेंट करते हो तो टीडीएस काटना पड़ता है। अब टीडीएस कौन सी रेट से काटना पड़ता है तो मैं आपको आगे जाके टीडीएस टॉपिक में पढ़ाऊंगा, बट अभी के लिए ये समझे कि टीडीएस है वो टेन परसेंट से काटना पड़ता है। अब है ना, इसमें एक क्लेरिफिकेशन है सीबीडीटी का, एक सर्कुलर है कि इस जीएसटी वाले कंपोनेंट पे आपको टीडीएस नहीं काटना है।
जीएसटी वाले कंपोनेंट पे टीडीएस नहीं काटना है। तो आगे वाले का टीडीएस जो क्लाइंट काटेगा वो सिर्फ एक लाख पे काटेगा, तो एक लाख पे टेन परसेंट मतलब दस हजार रुपया टीडीएस काट लिया और आगे वाले को दस हजार टीडीएस काट के और बाकी एक लाख आठ हजार आगे वाले को पे कर दिया। ये एक सर्क्यूलर में बोला हुआ है, लेकिन हुआ क्या, मान लो गलती से इस क्लाइंट से गलती हो गई और इसने क्या किया, पूरे एक लाख अठारह हजार पे टीडीएस काट लिया और पूरे एक लाख अठारह हजार पे ग्यारह हजार आठ सौ का टीडीएस काट लिया और ग्यारह हजार आठ सौ का टीडीएस काट के और बाकी वाला आगे वाले को पे कर दिया। तो क्या उसने कुछ गलती कर दी, ऐसा कोई पाप कर दिया? आंसर इज नो, उसने वो सर्क्यूलर को फॉलो नहीं किया। तो सर्क्यूलर आप फॉलो नहीं करो चलेगा, सर्क्यूलर आप पे बाइंडिंग नहीं है, ये क्लेरिफिकेशन है, आपके फायदे के लिए है। आप चाहो तो फॉलो करो, नहीं चाहो तो मत फॉलो करो। इसके लिए मैं बोल रहा हूं, तो circular is binding to the department, assessee के लिए बाइंडिंग नहीं है। अब देखो उन्होंने बोला हुआ है कि इस जीएसटी पे टीडीएस नहीं काटना, बट तो भी इसने तो काट लिया गलती से। अब काट लिया तो काट लिया, कोई दिक्कत नहीं, आपने फॉलो नहीं किया सर्क्यूलर, आप पे बाइंडिंग नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, मत काटो। अब एक बात समझना, हम पढ़ रहे हैं चार्जिंग सेक्शन और मेरे को आपका यहां पे ध्यान चाहिए चार्जिंग सेक्शन में। सर चार्जिंग सेक्शन क्या बोलती है? चार्जिंग सेक्शन का मतलब क्या होता है बताओ मुझे, कोई बताएगा चार्जिंग सेक्शन का मतलब क्या होता है? Charging section, charging, charging section, हर हेड में एक चार्जिंग सेक्शन होगी। ये तो इनकम टैक्स की चार्जिंग सेक्शन है। क्या भाई इनकम टैक्स लगता कब है, कब लगेगा इनकम टैक्स, कब इनकम टैक्स चार्ज होगा? जैसे मैं आपको यहां पे ये पांच घर बना के बता रहा था ना, इसमें यह बोला हुआ है कि एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप हुआ तो इनकम इस घर में जाएगी, ऐसा लिखा हुआ है सेक्शन 15 में। सेक्शन 15 चार्जिंग सेक्शन है सैलरी हेड की। वैसे ही हाउस प्रॉपर्टी की एक चार्जिंग सेक्शन आएगी 22, बिजनेस की चार्जिंग सेक्शन आएगी 28, कैपिटल गेन की चार्जिंग सेक्शन आएगी 45 वन। तो चार्जिंग सेक्शन मतलब भाई टैक्स लगेगा कब, तो चार्जिंग मतलब चार्जिंग कब इनकम टैक्स आएगा भाई, इनकम टैक्स आएगा कब? तो इन्होंने बोला इनकम टैक्स कब लगेगा। तो देखिए ये चार्जिंग सेक्शन क्या बोलती है, पहली चीज बोलती है कि income tax is charge for every assessment year. पहली चीज तो इनकम टैक्स आपको हर असेसमेंट ईयर में लगेगा, एवरी असेसमेंट ईयर। क्या सर ऐसा हो सकता है क्या कि जैसे लाइफ टाइम में एक बार इनकम टैक्स भर लो फिर शांति, फिर जिंदगी अगली बार मत आना मेरे घर पे, ऐसा कह सकते हैं क्या? नहीं, हर असेसमेंट ईयर में इनकम टैक्स लगेगा। अब आप बोलोगे असेसमेंट ईयर क्या होता है, अभी देखेंगे। दूसरा, it is charge on the every person, her person पे लगता है। सर हम तो इंडिविजुअल है, हम पे लगेगा? आंसर इज यस. एक कंपनी है क्या, कंपनी पे लगेगा? आंसर इज यस. एक पार्टनरशिप फर्म है क्या, उस पे लगेगा? आंसर इज यस. सर भगवान का मंदिर है, भगवान पे लगेगा इनकम टैक्स क्या? आंसर इज यस. सब जगह लगेगा। कौन कौन से आएंगे पर्सन में अपन पढ़ेंगे। और ये किस पे चार्ज होता है? It is charge on the total income earned by the person in the previous year. Previous year में जो आपने इनकम कमाया उस पे लगेगा।
And tax is charge at the rate prescribed in the finance act. चलिए अपने काम करते हैं, इसको ब्रेक करते हैं। पहले तो ये असेसमेंट ईयर क्या होता है, ये प्रीवियस ईयर क्या होता है, ये पर्सन क्या होता है, ये टोटल इनकम में कौन-कौन सी इनकम आएगी, इन सब के बारे में एक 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 चीज अपन पढ़ते हैं तो आपको थोड़ा समझ में आएगा। एक बात बताओ, आपको पता है जो ईयर होते हैं ना वो दो तरीके के होते हैं। एक तो कैलेंडर ईयर होते हैं। वेरी गुड, क्या नॉलेज है इन बच्चों में यार, इनको तो सच्ची मतलब सीधा ही केबीसी में भेजना चाहिए। क्या नॉलेज है। एक तो ईयर होता है उसको बोला जाता है कैलेंडर ईयर। क्या बोला जाता है? कैलेंडर ईयर कब से चालू होता है? फर्स्ट जनवरी से चालू होके और थर्टी, थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक चलता है। That is called calendar year. अब एक बात समझना, एक होता है तुम्हारा दूसरा वाला कौन सा year? Financial year. Very good. तो दूसरा वाला फाइनेंशियल ईयर होता है, सोफिस्टिकेटेड लोग उसको फाइनेंस बोलते हैं, फाइनेंशियल ईयर। तो एक तुम्हारा जो है वो फाइनेंशियल ईयर होता है, और फाइनेंशियल ईयर कब चालू होता है? फर्स्ट अप्रैल से चालू होके थर्टी फर्स्ट मार्च तक। अब एक बात समझना, हमारे इनकम टैक्स में जो कैलेंडर ईयर होता है ना, इसका कहीं पे भी कोई भी रिलेवेंस नहीं है, इसका कोई लेना देना नहीं है। कैलेंडर ईयर कहीं पे भी नहीं आएगा। हमारे इनकम टैक्स में फाइनेंशियल ईयर आएगा, मींस फर्स्ट अप्रैल से चालू होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च को कंप्लीट होता है, that is called financial year. अब एक चीज समझना, आप मुझे एक बात बताओ, आप लॉजिकली सोच के मुझे बताओ, आज मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मैं इनकम कमा रहा हूं या नहीं? मतलब थोड़ा बहुत तो कमा ही रहा हूंगा, बहुत बहुत कुछ नहीं होता करके, ठीक है। मैं, मेरे को मिलते हैं दिन के तेरह रुपए, ठीक है, तो तेरह, तेरह भाई साहब तेरह लाख मैं आज से तुम्हारे घर पे ही आ जाता हूं, ठीक है, ले जाओ करके, ठीक है। दिन का दस लाख ही देना, बहुत चलेगा, पांच लाख देना, पांच लाख में बिकने को तैयार हूं। हाँ, तो एक बात बताओ, आज मैं इनकम कमा रहा हूं, सब लोग ऑनलाइन वाले इधर देखो, आज मैं आपको पढ़ा रहा हूं, जो लोग ऑनलाइन पढ़ रहे हैं उनको ऑनलाइन पढ़ा रहा हूं, जो ऑफलाइन पढ़ रहे हैं उनको मैं ऑफलाइन पढ़ा रहा हूं। आज मैं पढ़ा रहा हूं, मैं इनकम तो कमा रहा हूं, आज कुछ ना कुछ इनकम तो कमा रहा हूं। मैं क्या जैसे ही यहां बाहर निकलूंगा, बाहर क्या इनकम टैक्स वाला बैठा है क्या? क्या रुक भाई रुक, क्या कमाया टैक्स भर अभी का अभी। क्या अभी का भी टैक्स भरना पड़ता है क्या? नहीं। टैक्स कब भरते हैं? अगले साल। टैक्स कब भरेंगे? अगले साल। मतलब इस साल में इनकम कमाऊंगा मैं और इसके अगले साल जाके उस पर टैक्स भरूंगा, मेरा इनकम टैक्स रिटर्न भरूंगा। इनकम टैक्स रिटर्न का मतलब होता है पूरा इनकम टैक्स का विवरण कि मैंने ये इनकम सैलरी की थी या हाउस प्रॉपर्टी थी या बिजनेस थी, वो सब भरना कब पड़ता है? अगले साल जाके। अगले साल जाके भरना पड़ता है। तो एक बात समझना, हमारे इनकम टैक्स में दो फाइनेंशियल ईयर होते हैं। एक तो फाइनेंशियल ईयर वो वाला जिस ईयर में आप इनकम कमाते हो, जिस ईयर में आप इनकम कमाते हो, और एक दूसरा वो वाला ईयर जिस ईयर में जाके आप टैक्स भरते हो। तो एक बात समझना, जिस ईयर में आप इनकम कमाओगे ना, उस ईयर को बोला जाता है प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर, जिसको अपन शॉर्ट में बार बार बोलेंगे पीवाई। और जिस ईयर में जाके आप उस पे टैक्स भरोगे, अपना रिटर्न भरोगे, उसको बोला जाएगा असेसमेंट ईयर, जिसको हम ए वाई बोलते हैं। देखो, जिस ईयर में हम इनकम कमाते हैं तो इसको मैं बोल देता हूं that is year of income, year of income. और जिस ईयर में मैं जाके टैक्स भरूंगा that is called your assessment year, तो मैं उसको बोल देता हूं ईयर ऑफ टैक्स। उसको मैं एरो ही नहीं बन रहा, ये बोतल बजा रही है, पागल बच्ची है। हाँ, वो हाथ से पेन घुमा रहा है और तो कुछ घुमा नहीं पाया। तो देखो ईयर ऑफ टैक्स बोलता है पुणे अभी आया हूं सर, देखो सर मिलो छह महीने बाद, देखो सर कहां मिलता हूं मैं करके, ठीक है, यहीं मिलना है, ठीक है, हाँ यही मिलना है, मतलब यहीं पर रहना है, क्लास ही जाना है। ऐसा नहीं कि सैटरडे संडे तुम मजे कर रहे हो। ऐसे बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं हाँ, कि गांव से आए, अमरावती से आए, तो कि इस बार तो सर पुणे में हम एकदम तहलका मचा देंगे करके, ठीक है, कुछ नहीं होने वाला, जैसे थे वैसे ही रहोगे उस मैटर में, ठीक है, बाकी नॉलेज बढ़ता रहेगा। तो देखो प्रीवियस ईयर का मतलब ऐसा ईयर जिस ईयर में आप इनकम कमाते हो, that is called your previous year, और जिस ईयर में आप उस पर टैक्स भरोगे that is called assessment year. अब एक बात बताओ सर, हम जो पढ़ने वाले हैं पूरे बैच में, बजट हमारे लिए कौन सा वाला एप्लीकेबल है? 2023 वाला। ये फाइनेंस एक्ट 2023 आया, आप मुझे बताइए ये कब से एप्लीकेबल हुआ? फर्स्ट अप्रैल 2023 से। तो फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक जो भी आप इनकम कमाओगे, ये इनकम पे ये फाइनेंस एक्ट 2023 एप्लीकेबल होगा। फाइनेंस एक्ट 2023 फर्स्ट अप्रैल से एप्लीकेबल हुआ, तो फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेके और थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक जो भी आप कमाओगे इनकम, उस इनकम पे ये बजट एप्लीकेबल है। इस बजट में जितने अमेंडमेंट हुए थे वो सब हमारे लिए एप्लीकेबल है। इसका मतलब ये हुआ कि मैं ये बोलूं कि previous year is your year of income, तो आपके लिए जो प्रीवियस ईयर है वो प्रीवियस ईयर रहेगा हमेशा 2023-2024। मींस हम किसी भी पर्सन ने जो इनकम कमाई फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेके और थर्टी फर्स्ट मार्च 2024, उसकी हम बात कर रहे होंगे। आज जो इनकम मैं कमा रहा हूं, मैं प्रीवियस ईयर 23-24 में इनकम कमा रहा हूं, उस पे मैं टैक्स भरूंगा, वो असेसमेंट ईयर 24-25 में भरूंगा, तो हमारे लिए हर बार असेसमेंट ईयर आएगा 2024-2025। और ये 2024-2025 कब से चालू होगा? फर्स्ट अप्रैल 2024 से लेके और थर्टी फर्स्ट मार्च 2025। तो देखो आज की डेट में मैं आपको पढ़ा रहा हूं, इससे जो मैं इनकम कमा रहा हूं, बाहर इनकम टैक्स वाले नहीं बैठे हैं क्या आते बोले धाप दिया मुझे ऐसे कैसे, ठीक है साइड में लगे बोले टैक्स भर, नहीं, मैं ये जो इनकम कमा रहा हूं इस पे मैं टैक्स अगले साल जाके भरूंगा। अगला साल will be the assessment year, जिसमें मैं टैक्स भरूंगा वो मेरा असेसमेंट ईयर होगा। और इस साल जो है वो मैं इनकम कमा रहा हूं, तो जिस ईयर में आप इनकम कमाते हो that is called your previous year, और जिस ईयर में टैक्स भर रहे हो उसको क्या बोलेंगे, असेसमेंट ईयर। बट अभी अभी आपने सुना होगा कि आपके पापा की आपने रिटर्न फाइल आपने नहीं की होगी, किसी और ने की होगी, या आपके भैया की रिटर्न फाइल हुई तो बोले अभी तो सर हुई थी रिटर्न फाइल, वो कौन से ईयर के लिए हुई थी, पिछले साल के लिए। तो पिछले साल के लिए क्या हुआ होगा, तो मैं बताऊं, प्रीवियस ईयर तुम्हारा जो पिछला वाला था वो 22-23 था, तो उसके लिए असेसमेंट ईयर कौन सा है, 23-24। तो 23 में आपने देखा होगा 31 जुलाई 2023 को, ये 31 जुलाई 2023 गया था ना, तो आपके बहुत सारे अगर फ्रेंड है जो आर्टिकलशिप वगैरह कर रहे हैं उनको ऑफिस से छुट्टी नहीं मिल रही थी। क्यों नहीं मिल रही थी? बोला रिटर्न फाइल का टाइम चल रहा है। तो रिटर्न फाइल कौन से ईयर की कर रहे थे? पिछले साल की। तो प्रीवियस ईयर 22-23 में जो इनकम कमाई थी उसके लिए असेसमेंट ईयर 23-24 में रिटर्न फाइल करते हैं, तो ये डेट थी रिटर्न फाइलिंग की, तो वो पिछले साल की रिटर्न थी। तो अभी जो इस पीरियड में आप इनकम कमा रहे हो या मैं जो इस पीरियड में इनकम कमा रहा हूं, तो मेरे लिए ये प्रीवियस ईयर है, और जिस ईयर में जाके इस पे मैं टैक्स भरूंगा, मैं इस पे अगले साल में जाके टैक्स भरूंगा, that is called assessment year. तो आप ऐसे याद रखिए कि प्रीवियस ईयर किसको बोलते हैं, असेसमेंट ईयर किसको बोलते हैं। तो प्रीवियस ईयर उस ईयर को बोलते हैं जिस ईयर में आप इनकम कमाते हो। क्या बोला? इनकम। और असेसमेंट ईयर किसको बोलते हैं? जिस ईयर में आप उस इनकम पे टैक्स भरते हो, मींस रिटर्न भरते हो। जिस ईयर में आप रिटर्न भरोगे वो वाला ईयर क्या होगा? असेसमेंट ईयर। और जिस ईयर में आप इनकम कमाओगे वो वाला ईयर कौन सा होगा? प्रीवियस ईयर। अब एक बात बताऊं, इनकम टैक्स में जो भी लिखा जाता है ना वो हमेशा असेसमेंट ईयर वाइज लिखा जाता है। इनकम टैक्स एक्ट अगर जाके आप देखोगे तो उसमें लिखा कि ये सेक्शन में अमेंडमेंट हुआ है, तो ये अमेंडमेंट हुआ उसमें डेट कौन सी लिखी होगी? जैसे ये फाइनेंस एक्ट है, ये तुम्हारा जो फाइनेंस एक्ट है, फाइनेंस एक्ट 2023, आप बोलोगे it is applicable from first April 2023, but amendment करते टाइम जो बात की जाती है ना वो हमेशा असेसमेंट ईयर वाइज बात की जाती है कि असेसमेंट ईयर 24-25 से ये चेंज हुआ, तो असेसमेंट ईयर 24-25 से चेंज हुआ, इसका मतलब ये प्रीवियस ईयर 23-24 पे एप्लीकेबल है, 23-24 पे ये एप्लीकेबल है। तो जब अमेंडमेंट होते हैं तो अमेंडमेंट करते टाइम अगर आप देखोगे कभी फाइनेंस एक्ट खोल के, तो उसमें ऐसा लिखा होता है कि ये अमेंडमेंट है, ये असेसमेंट ईयर 24-25 से, असेसमेंट ईयर 24-25 मतलब ये बात कर रहे हैं प्रीवियस ईयर 23-24 की। तो मैं प्रीवियस ईयर 23-24 बोलूं या असेसमेंट ईयर 24-25 बोलूं, एक ही बात है। एक बात बताओ, एक बात बताओ, मान लो ये जो साल चल रहा है इस साल मैंने इनकम कमाई, फॉर एन एग्जांपल, एग्जांपल के लिए ले रहा हूं, मैंने इनकम कमाई इतनी है नहीं, बट मैं एग्जांपल के लिए ले रहा हूं कि मेरी इनकम है 9 लाख रुपए पूरे साल की, 9 लाख मैंने इनकम कमाई।
मैं ऐसा बोलूं कि प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस की इनकम नाइन लाख है, सही है ये? मैं सही बोल रहा हूं ना भाई? मैं जो इस, इस, इस साल जो इनकम कमा रहा हूं, मैंने इस साल में मान लो थर्टी फर्स्ट मार्च तक नाइन लाख का इनकम कमाया। मैं ऐसा बोलूं प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस की इनकम नाइन लाख है, सही है? मैं इसको ऐसा बोलूं कि असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस की इनकम नाइन लाख है, ये भी तो सही है। क्यों नहीं सही? सही है ना कि प्रीवियस ईयर में जो इनकम कमाई थी असेसमेंट ईयर में उस पर टैक्स भर रहा हूं, तो उस असेसमेंट ईयर के लिए ये प्रीवियस ईयर की इनकम लोगे? तो मैं ऐसा बोलूं कि प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस की इनकम नाइन लाख है या असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस की इनकम नाइन लाख है, सही तो है भाई, क्या दिक्कत है? आपके मान लो पापा ने लास्ट ईयर जो इनकम कमाई थी प्रीवियस ईयर बाईस तेईस में इनकम दस लाख कमाई थी, तो प्रीवियस ईयर बाईस तेईस की इनकम दस लाख, या आप ऐसा बोल दो कि असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस जो है उसमें दस लाख इनकम थी, तो सही तो है, क्या दिक्कत है? उसी इनकम पे तो आप टैक्स भर रहे हो। You got my point और नॉट? यस और नो? तो दो ईयर होते हैं, एक प्रीवियस ईयर एक असेसमेंट। प्रीवियस ईयर उस ईयर को बोलते हैं जिस ईयर में आप इनकम कमाते हो, असेसमेंट ईयर उस ईयर को बोलते हैं जिस ईयर में आप इनकम पे टैक्स भरते हो। अब एक बात समझना, जो असेसमेंट ईयर होता है ना वो हमेशा ट्वेल्व मंथ का होता है, ऑलवेज ट्वेल्व मंथ का, हमेशा बारह महीने का रहेगा असेसमेंट ईयर, हमेशा बारह महीने, क्योंकि प्रीवियस ईयर में इनकम कमाई उसके आगे बारह महीने, फर्स्ट अप्रैल दो हजार चौबीस से थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार पच्चीस, ये असेसमेंट ईयर है। प्रीवियस ईयर भी जनरली बारह महीने का ही रहता है, लेकिन अगर आपने कोई नया बिजनेस चालू किया है, ओ बाबू गुड मॉर्निंग, जो जो लोग सो रहे खड़े हो जाओ, हाँ सोना नहीं है, हाँ सोना नहीं बाबू, नहीं बिल्कुल नहीं सोना, बिल्कुल नहीं, सोए तो खोए, वेरी गुड, लोग जोरदार बोलते हैं सोए तो खोए, मैं तो ऐसा बोलने ही वाला नहीं था, ठीक है, कहां से लेके आते हो ये सब, सोए तो खोए, ठीक है, सोना नहीं है, हाँ, और सोना बिल्कुल नहीं है ना, Telegram पे रहना है ना, Telegram पे बहुत सारे बच्चे रहते हैं ना आजकल, तुम में से बहुत सारे होंगे Telegram पे ना, हाँ तो Telegram पे हो तो एक चैनल ज्वाइन कर लेना करके, ठीक है, at the rate BB sir D T करके एक चैनल है जिसमें कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन रहेगी आपको मिल जाएगी, at the rate BB sir D T, और वेरीफाइड चैनल है करके, ठीक है, वेरीफाइड मतलब टिक मार्क है, ब्लू टिक है उस पर, हाँ हाँ, तो वेरीफाइड चैनल है। आजकल पता है Telegram पे इतने बच्चे हैं ना, और पता नहीं आजकल एक ग्रुप बना रखे हैं डाउट सॉल्व करने के लिए अलग ही, ठीक है, और उसमें क्या होता है, अगर किसी लड़के ने डाउट पूछा कोई रिप्लाई नहीं करता है, कोई बेचारा कोई रिप्लाई, और अगर किसी, अगर मान लो महिला ने डाउट पूछा, ठीक है, महिला ने डाउट पूछा तो कम से कम छह लोग तो वहीं पे रिप्लाई करेंगे, कोई चैट जीपीटी से ढूंढ के लेके आएगा, ठीक है, बोला लो, और कम से कम तीन लोग फिर पर्सनल मैसेज में और करेंगे कि शायद तुम्हारा मिस हो गया हो कहीं, ठीक है, तुम्हारा एग्जाम हो मिस हो गया हो तो, तो वैसे लोग होते हैं करके, ठीक है, तो ऐसा नहीं करना, हाँ आपका ध्यान इधर होना चाहिए। इधर देखो, प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर। असेसमेंट ईयर है ना, वो हमेशा आपका 12 मंथ का होता है, but previous year normally 12 month का ही होता है। बट अगर कोई business in between the year चालू हुआ या आपका इनकम का सोर्स कोई इन बिटवीन द ईयर आया, तो वो प्रीवियस ईयर वहां से चालू होगा। जैसे एग्जांपल के लिए मान लो मैं कुछ नहीं करता था इस साल, मैंने अभी जो तुम्हारा बैच चालू हुआ वहीं से बिजनेस चालू, उस प्रोफेशन, उससे पहले मेरा कुछ नहीं था, मैं ऐसे ही मान लो निठल्ला था, कोई काम का नहीं था, ठीक है, कुछ काम नहीं करता था। तो मेरा जो प्रीवियस ईयर मैंने कमाना चालू किया 16 अगस्त 2023 से, तो मेरा प्रीवियस ईयर 16 अगस्त 2023 से चालू होगा और 31 मार्च 2024 को कंप्लीट होगा। तो नॉर्मली प्रीवियस ईयर भी 12 मंथ का होता है, बट अगर कोई नया बिजनेस चालू किया है या नया प्रोफेशन चालू किया है या नया कोई भी सोर्स हुआ है इनकम का, तो उस ईयर के लिए प्रीवियस ईयर उस डेट से चालू होता है जिस डेट से आपकी इनकम आनी चालू होती है और 31 मार्च 2024 तक, और असेसमेंट ईयर हमेशा आपका 12 मंथ का ही रहेगा। अब आप एक काम करिए, अपनी बुक में एज इट इज ये ईयर को एक बार कॉपी कर लीजिए, फिर मैं इसकी डेफिनेशन लिखवा लूंगा। चार्जिंग सेक्शन को एक बार वापस रीड करते हैं, देखो क्या दे रखा है। Income tax is charge for every assessment year, means हर साल में इनकम टैक्स लगेगा, एवरी असेसमेंट ईयर में इनकम टैक्स लगेगा। And it is charge on the every person. ये पर्सन क्या होता है अभी अपन देखेंगे। It is charge on the total income earned by the person in the previous year. Previous year में जो आप इनकम कमाते हो उस पर लगता है। And tax is charge at the rate prescribe in the finance act. तो इसमें से कौन कौन सा पार्ट समझ में आ गया वो अपन छोड़ते जाते हैं, मार्क करते जाते हैं। तो देखो, income tax is charge for every assessment year, चलो असेसमेंट ईयर समझ में आ गया। It is charge on every person, ये बाकी है। It is charge on total income earned by the person in the previous year, previous year में इनकम कमा रहे हो उस पर लग रहा है, ये हो गया। And it is charge at the rate prescribe in the finance act, finance act में रेट दे रखी है, उस रेट से इनकम टैक्स लगता है। बट क्वेश्चन यहां पे ये आता है, यहां लिखा है it is charge on the every person, her person पे लगेगा। सर पर्सन क्या होता है, कौन कौन से ऐसे पर्सन है जिसपे इनकम टैक्स लगता है? तो इनकम टैक्स में कौन कौन से ऐसे पर्सन है जिस पे इनकम टैक्स लगता है, मैं धीरे धीरे एक एक के बारे में बताऊंगा। बट मैं बता दूं इनकम टैक्स में टोटल ऐसे 7 पर्सन है जिसपे इनकम टैक्स लगता है। 1 2 3 4 5 6 एंड 7, ऐसे 7 पर्सन है जिसपे इनकम टैक्स लगता है। कौन कौन से? सबसे पहला पर्सन जो है, ये डेफिनेशन इसकी दे रखी है पर्सन की, that is section 2 clause number या सब सेक्शन क्लॉज 31 में, सेक्शन 2 क्लॉज 31 में डेफिनेशन दे रखी है पर्सन की। तो सर कौन कौन से पर्सन है जिसपे इनकम टैक्स लगता है? तो उसमें सबसे पहला दे रखा है इंडिविजुअल, कि कोई भी इंडिविजुअल है ना, वो इंडिविजुअल पे इनकम टैक्स लगेगा। मुझे बताओ इंडिविजुअल का मतलब क्या होता है?
Individual means, individual means sir individual. अब इंडिविजुअल को कैसे डिफाइन करें? हाँ, इंडिविजुअल मींस अकेला इंसान करके, ठीक है, जो कमिटेड नहीं हो। Is it individual? Individual means a natural person. जैसे मैं इंडिविजुअल हूं, ये इंडिविजुअल है, सार्थक इंडिविजुअल है, ऑनलाइन में बच्चे बैठे हैं वो इंडिविजुअल है करके, ठीक है, दिस ऑल आर इंडिविजुअल। मुझे एक बात बताओ, इंडिविजुअल में मेल भी आ जाते हैं, फीमेल भी आ जाती है, थर्ड जेंडर भी इंडिविजुअल में आएंगे या नहीं? हम्म, is there also individual और not? Answer is yes. Third gender है वो भी इंडिविजुअल में आ जाएंगे करके, ठीक है। पहले बड़े दिक्कत आती थी पता है आपको जब हम पढ़ते थे, अभी तो क्या है ना टैक्स रेट सबके लिए सेम है, मतलब मेल के लिए भी सेम है, फीमेल के लिए भी सेम है। बट पहले क्या होता था कि फीमेल के लिए टैक्स रेट ज्यादा, मतलब ज्यादा रिलीफ होती थी, अलग होती थी, मेल के लिए अलग। तो हम हमारे प्रोफेसर को ये पूछा करते थे कि सर मेल के लिए टैक्स रेट अलग है, फीमेल के लिए अलग है, थर्ड जेंडर के लिए कौन सी टैक्स रेट अप्लाई करे। तो हमारे प्रोफेसर फिर बोल देते थे कि एक काम करो, जो ज्यादा बेनिफिशियल है वो ले लो करके, ठीक है। ये बोल रही है एवरेज, वाओ, इनको है ना मेरे भारत रत्न क्यों नहीं मिलता? मैं बताऊं, बच्चे है ना, बच्चे जो इंटरमीडिएट के बच्चे जो डाउट पूछते हैं ना, उसका लेवल अलग ही रहता है। मैं अभी तो फेस टू फेस बहुत सालों बाद पढ़ा रहा हूं, 2019 के बाद मैं फेस टू फेस पढ़ा रहा हूं, जो पूरा बैच पढ़ा रहा हूं। तो कैसा होता था ना, मैं जब इंटर पढ़ाता हूं, इंटर में एक टॉपिक आएगा क्लबिंग करके। क्लबिंग, क्लबिंग मतलब नॉट दैट क्लबिंग जो आप सोच रहे हो वो वाला क्लबिंग नहीं। क्लबिंग का मतलब मर्ज, क्या जैसे माइनर की इनकम है वो किसके हाथ में क्लब होती है? पेरेंट्स के हाथ में, मम्मी या पापा के हाथ में क्लब होती है जो माइनर की इनकम है। तो मैं ऐसे पढ़ा रहा था कि minor income is taxable in the income of the parents, it is has to be taxable in the income of parents, like mother या फादर जिसकी इनकम ज्यादा है उसके हाथ में माइनर की इनकम क्लब होती है। तो एक स्टूडेंट ने हाथ ऊपर किया और पूछा कि sir you are saying that कि minor child income is included in the income of parents, sir अगर पेरेंट्स ही माइनर है तो क्या होगा? मतलब बच्ची का डाउट तो जेन्युइन है, आप ये भी नहीं बोल सकते करके, ठीक है, कि भाई नहीं नहीं ऐसा थोड़ी होता है करके, कैसे नहीं होता करके, देखो हो सकते हैं बच्चे, ठीक है भाई, आप ऐसा बोल नहीं सकते ना भाई, माइनर के चाइल्ड भी तो हो ही सकते हैं, माइनर के माइनर चाइल्ड, देयर पॉसिबिलिटी ना। सो हाँ, रिप्लाई क्या था? रिप्लाई यही था करके, ठीक है कि मैं देख के आता हूं। तो वही, अब उसके भी माइनर की इनकम उसके पेरेंट्स, तो मेरे को फिर मैंने बोला कि भाई फिर उसके पेरेंट्स के हाथ में क्लब होगी और तो क्या हो, वही हो सकता है, बिकॉज लॉ में ऐसा कहीं लिखा हुआ नहीं ना कि माइनर चाइल्ड ही, अगर माइनर ही मतलब पेरेंट्स ही माइनर है तो। तो अपन बात कर रहे हैं पर्सन की, आपको बताएंगे क्लबिंग में, ठीक है, कि क्या होगा। तो पर्सन में इंडिविजुअल आता है, तो इंडिविजुअल में एक नेचुरल पर्सन आता है। नेचुरल पर्सन जैसे लाइक कोई भी मेल है, फीमेल है, माइनर है, माइनर भी आएगा पर्सन में, ठीक है, means individual, minor is also individual. As well as अगर कोई पर्सन अनसाउंड माइंड का है तो वो भी क्या इंडिविजुअल में आता है या नहीं आता है। जैसे बोला अनसाउंड माइंड, ये उसके फ्रेंड की तरफ देख रहा है, अरे भाई, तो अनसाउंड माइंड का अगर कोई पर्सन है तो वो भी इसमें आएगा या नहीं? आंसर इज यस, वो भी आएगा। तो इंडिविजुअल में मेल फीमेल है, थर्ड जेंडर है भी आएंगे, माइनर भी आएंगे, एज वेल एज द आपके जो अनसाउंड माइंड का अगर कोई पर्सन है वो भी आता है। उसके बाद एक कॉन्सेप्ट आता है इंडिविजुअल के बाद एक और पर्सन में आता है एच यू एफ। एच यू एफ का मतलब क्या होता है? Hindu undivided family. ये तो एच यू एफ का फुल फॉर्म है। होता क्या है एच यू एफ? होता क्या है एच यू एफ? अगर अपन H U F joint family, joint family is H U F. ये आपकी इनकम टैक्स का मॉड्यूल आईसीआई वाला। मुझे बताइए एच यू एफ किसको बोलेंगे बेसिकली कि ये सर एच यू एफ है, हम्म हम्म जिसमें करता हो, मैं तो बोल ही नहीं सकता वापस करके, ठीक है। तो बोले एच यू एफ कौन है? बोले जिसमें करता हो, ठीक है, जो एच यू एफ। तो एच यू एफ में हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। अब एक बात समझना, एच यू एफ को हिंदू लोगों को, हिंदू लोग चाहे तो एच यू एफ बना सकते हैं। नॉर्मली क्या है, जैसे एक हस्बैंड है, उसकी एक वाइफ है, शादी होनी चाहिए एच यू एफ बनाने के लिए। वाइफ है, हस्बैंड है, मीन्स आप अकेले नहीं बना सकते एच यू एफ, ठीक है। आपको एच यू एफ बनाने के लिए हस्बैंड चाहिए, वाइफ होनी चाहिए। अब है ना, कुछ कुछ लोग ऐसे बोलते हैं कि इनका बच्चा होने के बाद ही एच यू एफ बना सकते हैं। मतलब अगर फैमिली में हस्बैंड है, वाइफ है और बच्चा हो गया तभी एच यू एफ बना सकते हैं। एक सुप्रीम कोर्ट का तो जजमेंट ऐसा है कि बच्चा अगर पेट में भी है तो एच यू एफ बना सकते हैं, बट बच्चा होना चाहिए, बच्चा होना चाहिए। बट आजकल के लोग क्या करते हैं पता है, आजकल प्रैक्टिकल लाइफ में आप देखोगे शादी होते ही हस्बैंड वाइफ है एच यू एफ बना देते हैं और इनकम टैक्स वाले उसको पैन नंबर भी दे देते हैं, क्योंकि एच यू एफ एक प्लानिंग का तरीका रहता है टैक्स प्लानिंग करने के लिए, क्योंकि सात लाख तक मान लो टैक्स नहीं लगता या मान लो ढाई लाख तक टैक्स नहीं लगता, तो वो क्या करते हैं एच यू एफ बताते हैं, फिर इनकम एच यू एफ को डाइवर्ट करते हैं, और कैसे करते हैं क्या करते हैं वो इन फ्यूचर में अपन देखेंगे करके, ठीक है। तो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली में नॉर्मली क्या होता है कि जैसे ही हस्बैंड एंड वाइफ है, बच्चा हो जाता है, तो वो लोग एक H U F Hindu undivided family constitute कर सकते हैं, उसका पैन नंबर बना सकते हैं। एक वो एक अलग सेपरेट एंटिटी माना जाता है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली एक सेपरेट एंटिटी माना जाता है। सर क्वेश्चन ये आता है क्या एच यू एफ सिर्फ हिंदू लोग ही बना सकते हैं? आंसर इज यस।
Answer is yes. Answer नाम ही पता, हिंदू अनडिवाइडेड तो हिंदू लोग ही बना पाएंगे करके, ठीक है। लेकिन जो जैन होते हैं क्या वो एचयूएफ बना सकते हैं? नहीं, यस। जो सिख लोग होते हैं वो एचयूएफ बना सकते हैं? यस। तो सिख है, जैन है, वो दोनों एचयूएफ बना सकते हैं। लेकिन क्या मुस्लिम लोग एचयूएफ बना सकते हैं? नहीं। कैथोलिक लोग एचयूएफ बना सकते हैं? नहीं। सिर्फ हिंदू लोग बना सकते हैं। तो हिंदू लोग, जैन है, सिख फैमिली है, वो एचयूएफ का ही पार्ट होती है। अब एक बात समझना, एचयूएफ को इनकम टैक्स में इसके बारे में कुछ नहीं दे रखा। एचयूएफ का इनकम टैक्स में इसके बारे में कुछ नहीं दे रखा, बट इसके लिए हिंदू लॉ में दे रखा है। और अगर आप हिंदू लॉ जाके देखते हो ना, तो हिंदू लॉ में इस एचयूएफ से रिलेटेड बेटा दो चीजें दे रखी है कि एचयूएफ जो होता है ना, उसमें दो स्कूल ऑफ लॉ होते हैं। आपने सुना दो स्कूल ऑफ लॉ, एक मिताक्षरा और एक दयाभागा। सुना आपने ये? कहां सुना था? कहां सुना ये मिताक्षरा एंड दयाभागा आपने? हाँ, फाउंडेशन में, बीसीके में था। ओ, बीसीके में था मिताक्षरा एंड दयाभागा। क्या फर्क है मिताक्षरा एंड दयाभागा में? बस इतना ही था। हाँ, मिताक्षरा एंड दयाभागा में क्या फर्क है? एनीवन? तो देखो जो एचयूएफ होता है, भाई please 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 please, अपन बात कर रहे थे पर्सन की करके, ठीक है। तो पर्सन में ये आपका आईसीएआई का मॉड्यूल है, ये पर्सन में इतने सारे पर्सन होते हैं। अपन सबसे पहले बात कर रहे थे इंडिविजुअल, क्या इंडिविजुअल में कौन आता है, कितना लिखना है, क्या लिखना है, मैं लिखवा दूंगा, आप सिर्फ ध्यान इधर दीजिए। इंडिविजुअल में कौन आता है, तो यहां पे इंडिविजुअल में आईसीएआई बोलती है individual means only a natural person, that is human being. आप और मैं सब इंडिविजुअल में आते हैं। It includes both males and females भी आती है। It also include the minor, a person of unsound mind भी आता है। But the assessment in such case may be made on the guardian or a manager of the minor or lunatic who is entitled to receive his income. Means अगर कोई अनसाउंड माइंड का पर्सन है या माइनर है तो उस पर असेसमेंट नहीं होता। इनकम टैक्स वाले उसको नहीं पकड़ते, उसको नहीं बुलाते, उसके पेरेंट्स को बुलाते हैं, लीगल गार्डियन को बुलाते हैं, उनको लोग बुलाते हैं। In case of the deceased person, मतलब किसी की डेथ हो जाती है तो assessment would be made on the legal representative. अगर किसी की डेथ हो गई, मान लो साल में, प्रीवियस ईयर में छह महीने इनकम कमाई, उसके बाद मान लो डेथ हो गई, तो उसका असेसमेंट करने के लिए असेसमेंट ईयर में उसके जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव रहते हैं उनको बुलाया जाता है। अब एचयूएफ का मतलब क्या होता है, तो देखो Hindu undivided family, under the Income Tax Act 1961, HUF is treated as a separate entity for the purpose of assessment. एक अलग एंटिटी माना जाता है। It is included in the definition of term person, ये पर्सन में आता है। The levy of income tax is on every person, therefore income tax is payable by the HUF also. But HUF के बारे में कोई दे नहीं रखा इनकम टैक्स में। क्या बोलते हैं अगली लाइन में आईसीएआई कि Hindu undivided family has not been defined under the Income Tax Act. Income tax Act में कहीं पे भी नहीं दे रखा है इसके बारे में, फिर कहां दे रखा है? हिंदू लॉ में दे रखा है। अब देखो एचयूएफ में जो लोग होते हैं उनको मेंबर बोला जाता है। क्या बोला जाता है? मेंबर। और एक होता है को पार्सनर, एक होता है मेंबर और एक होता है को पार्सनर। कोई बताएगा फर्क क्या है कि ये मेंबर है और ये को पार्सनर है? हाँ, एक होता है एचयूएफ में जो लोग होते हैं, एक हिंदू फैमिली बना दी, जैसे हस्बैंड वाइफ, बच्चा हुआ, फैमिली बन गई, उसमें एक होता है को पार्टनर और एक होते हैं मेंबर। फर्क क्या है, कौन बताएगा इधर से? हाँ बेटा आप बताओ। को पार्टनर ऐसे होते हैं जो बंटवारे के राइट के लिए डिमांड कर सकते हैं, बट मेंबर जो होते हैं वो बंटवारे के राइट के लिए डिमांड नहीं कर सकते। क्या ये भैया सही बोल रहे हैं? क्या ये भैया सही बोल रहे हैं? क्या और कोई दूसरा? कि भाई इन्होंने ये बोला कि जो को पार्टनर रहते हैं वो बंटवारे के लिए मांग कर सकते हैं कि घर की प्रॉपर्टी बांटो और बंटवारा कराओ, वो होते हैं को पार्टनर। और मेंबर, मेंबर है बट बंटवारे के लिए नहीं बोल सकते। क्या ये सही बोला इन्होंने? सही बोला? आंसर इज सही बोला इन्होंने। एक होते हैं मेंबर, एक होते हैं को पार्टनर। को पार्टनर वो होते हैं जो बंटवारे की मांग कर सकते हैं क्या बंटवारा करो हमको प्रॉपर्टी दो करके, ठीक है, वो मांग कर सकते हैं हिंदू फैमिली में, उसको को पार्टनर बोलते हैं, बाकी को मेंबर बोलते हैं। अब आप बोलोगे कि को पार्टनर कौन होते हैं और मेंबर कौन होते हैं, तो देखो को पार्टनर ही मेंबर होते हैं, पहली चीज तो ये। मेंबर को पार्टनर है या नहीं वो फर्क नहीं पड़ता, बट को पार्टनर है तो वो मेंबर तो है ही है। अब एक चीज समझना, जो को पार्टनर कौन होते हैं कि किसी, मान लो किसी के बच्चे जो होते हैं, भले वो लड़की है या लड़का है, वो दोनों को पार्टनर होते हैं। अपने पेरेंटल प्रॉपर्टी में हक मांगने का राइट लड़की का भी उतना ही है जितना लड़के का है, पहले नहीं था। 2005 के आसपास एक 6 सितंबर 2005 को एक जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट का, और सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ऐसा कैसे, आप लड़कियों को हक क्यों नहीं दे रहे हो भाई? जितना राइट लड़के का है उतना ही राइट लड़की का है। तो जहां पे, यहां पे जितनी भी लड़कियां बैठी हुई है, आप ध्यान रखिए कि आपके अगर भाई भी जो है, जितना हक भाई का है उतना ही हक आपका भी है। जो पापा की प्रॉपर्टी है अगर बांटने पे जाएगी तो आपका भी इक्वल हक है। आप को पार्टनर है। जो डॉटर्स होती है, daughters have also been accorded coparcenary status. इस दिन से 2005 से ये चेंज हुआ, पहले नहीं था। पहले सिर्फ लड़कों में बांटी जाती थी, लड़कियों को बोला जाता था हिंदू लॉ में आपको कुछ नहीं मिलेगा करके, ससुराल में तो मिलेगा ही नहीं करके, ठीक है, और यहां पियर में भी नहीं मिलेगा। तो बोला ऐसे कैसे? तो अभी इस डेट के बाद से हिंदू अनडिवाइडेड की फैमिली की जो असेट है उसमें लड़कियों का भी राइट है, लड़कियां भी को पार्टनर मानी जाती है। अब एक चीज समझना, कुछ ऐसे लोग होते हैं एचयूएफ में जो मेंबर है बट को पार्टनर नहीं है। कौन कौन हो सकता है, कोई बताएगा कि मेंबर है और को पार्टनर नहीं है? हाँ, जैसे जो बेटा है उसकी शादी हो गई, हाँ, सिंपल सा एग्जांपल मैं मेरे से लेता हूं, ठीक है। मान लो मेरा एचयूएफ है, बैठ जाओ, मेरा एचयूएफ है, मेरी वाइफ जो है, मेरी वाइफ, मेरी वाइफ मेरे एचयूएफ में मेंबर है। क्या है? मेंबर। बट मेरी वाइफ के पास क्या बंटवारे का हक है क्या? नहीं। मेरी प्रॉपर्टी जो मेरे एचयूएफ की प्रॉपर्टी है, मेरे पापा की प्रॉपर्टी है, उसमें मेरी वाइफ को हिस्सा नहीं मिलेगा। तो मेरी वाइफ है वो मेंबर तो है बट को पार्टनर नहीं है, को पार्टनर नहीं है। लेकिन मेरी वाइफ, वाइफ के पापा के एचयूएफ में को पार्टनर है या नहीं? यस। तो पापा के एचयूएफ में वो मेंबर भी है और को पार्टनर भी है, तो एक पर्सन दो दो जगह मेंबर हो सकता है। मेरी वाइफ जो है वो हमारे एचयूएफ की मेंबर है, यस, और उसके पापा के एचयूएफ में भी मेंबर है और को पार्टनर भी है। तो उसके पापा की प्रॉपर्टी को वो बांट के ले सकती है बट हमारी प्रॉपर्टी को बांट के नहीं ले सकती। अब एक बात समझो, तो मैंने बोला मेरा जो एचयूएफ है उसमें मेरी वाइफ जो है वो मेंबर है बट क्या नहीं है, को पार्टनर नहीं है। अब मान लो मेरा बेटा हुआ, यहां पे ड्रॉ करता हूं कि देखो ये मान लो बीबी है, कैसे ड्रॉ करें यार, ये बोला आपकी बीवी को भी ड्रॉ करो, ड्रॉ करो यार, मतलब क्या बोला यार, मतलब ये एक बंदा है, मेरे को लगता है थोड़े दिन बाद है ना आके ऐसे बोलेंगे करके, ठीक है, ऐसे गले हाथ रख के कंधे पे, बोल भाई कैसा है। <laughs> तो हुआ क्या, ये मान लो मिस्टर बीबी और ये मिसेस बीबी, हमारा एक एचयूएफ है, तो मिस्टर बीबी मिसेस बीबी, तो मेरी वाइफ क्या है, मेंबर है बट को पार्टनर नहीं है। अब एक बात बताओ, हम दोनों से बच्चे हुए सच में, ठीक है, तो हम दोनों से बच्चे हुए, अब यार बच्चे हुए इसी को कॉपी मार देते हैं ना, बच्चे को ही, अल्टीमेटली तो कॉपी पेस्ट ही है। हाँ, तो ये हमारे दो बच्चे हुए, एक का एक लड़की है एक लड़का है। अब यहां पे इसका नाम देते हैं मिस्टर सीसी और इसका मिस डीडी, ठीक है, क्यों नहीं हो सकता, ये बोली सरनेम भी चेंज हो गया, ओ भाई ये बोलती है मुझे शक है <laughs> कि आप ही के बच्चे हैं या नहीं करके, ठीक है, अरे भाई हमारे ही है करके, ठीक है, डीएनए टेस्ट कराया हमने, ठीक है। अब एक बात एग्जाम्पल है यार, अब बीबी मिसेस बीबी के बाद और क्या नाम दूं करके, ठीक है, तो अच्छा सीबी और डीबी दो, अच्छा लो लो लो, मतलब सीबी और ये डीबी, ठीक है, मिस डीबी। एक लड़का एक लड़की है। एक बात बताओ, ये मेरा जो एचयूएफ है इसमें ये लोग जो है, मेरा बेटा और मेरी बेटी, ये दोनों मेंबर है या नहीं है? ये को पार्टनर है या नहीं है? ये को पार्टनर है। मेरी बेटी का भी इक्वल राइट है या नहीं है? बेटी को पार्टनर होती है। लेकिन एक बात बताओ, ये जो मेरा बेटा है सीबी, ये सीबी ने क्या किया, किसी एक लड़की से शादी कर ली और यहां पे एक लड़की को लेके आया, लेके आया मतलब शादी करके लेके आया, ठीक है। तो ये लोगों को है ना सच्ची मेरे को बोलने से पहले बहुत सोचना पड़ता है, ठीक है। एक लड़की को शादी करके लेके आया और इस लड़की का नाम है, अरे इसका सरनेम भी क्यों होगा करके, ठीक है, हाँ मतलब शादी के बाद तो हो ही जाएगा। शादी के बाद इसका नाम है क्यूबी, ठीक है। अब एक बात बताओ, क्यूबी ये सीबी की बीवी है, किसकी है? सीबी की बीवी कौन है? क्यूबी। अब मुझे एक बात बताओ, ये क्यूबी जो है ये हमारे एचयूएफ की मेंबर तो है, मेंबर है, बट क्या इसके पास बंटवारे का हक है या नहीं? इसके पास बंटवारे का हक नहीं है। तो सिंपल सी बात बताऊं, किसी भी एचयूएफ में जो अगर मान लो पेरेंट है, तो पेरेंट से जो बच्चे हुए उसमें लड़की है या लड़का है, दोनों का हक माना जाता है बंटवारे का, को पार्टनर है। लेकिन जो बाहर से आते हैं, मतलब बर्थ उनसे नहीं हुआ, बाहर से आए, कौन? एक तो बीवी हो सकती है, एक बहू हो सकती है। तो बीवी और बहू है वो एचयूएफ की मेंबर होती है, लेकिन उनके पास में को पार्टनर का राइट नहीं होता, मींस बंटवारे का राइट नहीं होता। अब एक बात समझना, अब हाँ स्टेप चिल्ड्रन, मुझे बताओ स्टेप चिल्ड्रन चलेंगे या नहीं चलेंगे? बंटवारे का राइट है या नहीं? हाँ, अगर मान लो मैंने स्टेप चिल्ड्रन, मैंने मान लो फॉर एन एग्जांपल एक बच्चा हो गया, दूसरा हो नहीं रहा था, तो हमने कहीं से एडॉप्ट कर लिया बच्चा, एडॉप्ट वाला क्या आपके बच्चों में आएगा? एचयूएफ का एडॉप्ट वाला आएगा, एडॉप्ट वाला आएगा, एज वेल एज स्टेप वाला क्यों नहीं आएगा फिर? क्यों नहीं? अगर मान लो तूने किसी आंटी से शादी कर ली, अगर मान लो फॉर एन एग्जांपल, अगर एडॉप्ट वाला जब आपका बच्चा है, लीगल बच्चा है, उस पर बंटवारे का राइट है, एडॉप्ट किया है, तुमने किसी आंटी से शादी कर ली, उनके ऑलरेडी एक बच्चा है, तो वो बच्चा तुमको भी तो पापा बोलेगा ना, तो तेरी प्रॉपर्टी में तू चाहता है उसका हक ना हो, तुमने शादी क्यों की हिंदू लॉ में? हिंदू लॉ में अगर आपने शादी की तो मेरे को लगता है स्टेप वाला भी उसमें को पार्टनर में आता है, तो भी मैं एक बार चेक कर लूंगा कि स्टेप वाला आता है या नहीं आता। बट स्टेप वाला भी नॉर्मली क्या होता है, सिंपल सी बात है, इस बंदे ने मान लो किसी आंटी से शादी कर ली, उनके ऑलरेडी दो बच्चे हैं, तो जो दो बच्चे हैं वो इनके भी तो बच्चे माने जाएंगे ना, एक्चुअल नहीं है बट है ना भाई उसमें, तो इसकी जो प्रॉपर्टी रहेगी वो उन बच्चों में बटेगी ना, क्यों नहीं बटेगी, शादी तो की है इन्होंने करके, ठीक है। तो भी एक बार मैं एक काम करता हूं, मैं एक बार चेक कर लूंगा।
इस लड़की के जो बच्चे हैं, मतलब इस लड़की मतलब ये वाली, हाँ नहीं, इनका राइट फिर उस लड़की के ससुराल साइड में मिलेगा ना, इधर नहीं मिलेगा। हाँ, क्योंकि नॉर्मली हमारा मेल डोमिनेट समाज है जो मेल साइड से चलता है करके, ठीक है। चलो, हाँ, क्या डिवोर्स हुआ? फिफ्टी फिफ्टी डिवोर्स में होता है। एल्यूमिनी बात कर रहे हो, एल्यूमिनी क्या बोलते हैं? एल्यूमिनी बोलते क्या बोलते हैं? एलिमनी बोलते हैं, हाँ। नहीं, उसको फिफ्टी भाई, उसमें एचयूएफ में पूरी प्रॉपर्टी का बंटवारा वो कैसे कर लेगी? मेरे पापा की प्रॉपर्टी है, मेरी बीवी भी उसमें मेंबर है, मैं भी हूं, तो मेरे पापा की प्रॉपर्टी उसमें कैसे बटेगी? मेरे में बटेगी, और मेरा जो हिस्सा आएगा उसमें मेरी वाइफ हिस्सा ले सकती है। भाई जो मेरा हिस्सा है उसमें मेरी वाइफ हिस्सा ले सकती है, मेरे पापा की प्रॉपर्टी में मेरी वाइफ का लेगी हिस्सा? नहीं ना, हाँ ना। अब एक बात समझना, दो स्कूल ऑफ लॉ होते हैं, इधर देखो एक बार प्लीज, दो स्कूल ऑफ लॉ होते हैं, एक होता है दयाभागा स्कूल ऑफ हिंदू लॉ और एक होता है Mitakshara school of Hindu law. अब आप बोलोगे मिताक्षरा और दयाभागा में फर्क क्या है? मिताक्षरा हिंदू ऑफ लॉ है ना, वो चलता है वेस्ट बंगाल और आसाम में, सॉरी नहीं नहीं वापस मैं गलत उल्टा बोला, दयाभागा जो है वो चलता है वेस्ट बंगाल में एंड आसाम में, दो स्टेट में दयाभागा फॉलो होता है। और बाकी पूरा जो इंडिया है वहां पे आपका मिताक्षरा है वो फॉलो होता है। अब आप बोलोगे मिताक्षरा और दयाभागा में फर्क क्या है? फर्क यह है कि मिताक्षरा हिंदू लॉ क्या बोलता है कि घर में जैसे ही बच्चे का जन्म हो गया, जैसे ही उसने बोलना चालू किया, रोना चालू किया, घर में जन्म हुआ, होते ही उसके बाप की जितनी प्रॉपर्टी है उसमें सबका उसका राइट है, उसके जो पेरेंटल प्रॉपर्टी आ रही है उसमें उसका राइट आ जाता है। That is called Mitakshara school of law. तो मिताक्षरा स्कूल ऑफ लॉ क्या बोलता है कि जैसे ही आपका जन्म हो गया, जन्म से ही आपका पेरेंटल प्रॉपर्टी में आपका राइट है, आपको भगा नहीं सकते, बोले नहीं नहीं तुझे नहीं देंगे, नहीं ऐसा नहीं, आपका राइट है। लेकिन दयाभागा स्कूल ऑफ लॉ जो वेस्ट बंगाल और आसाम में चलता है उसमें क्या है कि जब तक तुम्हारे पापा जिंदा है तुम्हारा कोई राइट नहीं है प्रॉपर्टी में, पापा के मरने के बाद बेटे का राइट आएगा, उससे पहले नहीं आएगा। लेकिन हम लोग जो है, हम महाराष्ट्र में रहते हैं, तो हमारे लिए कौन सा चलता है, मिताक्षरा या दयाभागा? मिताक्षरा। तो तुम्हारा जैसे ही जन्म हुआ है ना, समझ लेना तुम्हारे दादाजी वादाजी के पास बहुत करोड़ों की प्रॉपर्टी है, तुमने जन्म लेते ही करोड़पति हो तुम, तुम्हारा राइट है। अगर तुमको घर से कल बेदखल कर देना कि पुणे गया है और यहीं पे रह लेना, आपका राइट है, आप छोड़ नहीं सकते राइट, आपका राइट है। लेकिन दया भागा में ऐसा नहीं होता, जब तक पापा जिंदा है पापा का राइट है, पापा के जाने के बाद बच्चे का राइट आता है। यह चलता है सिर्फ वेस्ट बंगाल और आसाम में, और मिताक्षरा चलता है पूरे इंडिया में करके, other than West Bengal and Assam. तो देखो यहां पे अगर मिताक्षरा की बात करूं जो अपने यहां पे चलता है, मिताक्षरा क्या बोलता है, one acquire the right to the family property by his birth. जैसे ही बर्थ हुआ घर में जो है वो आपके रोने की आवाज आई, तो जैसे ही आपके पास राइट आ गया।
and not by succession irrespective of the fact that his elder are living. भले अगर जिंदा है, मान लो पापा जिंदा भी है या कोई जिंदा भी है, उससे फर्क नहीं पड़ता, आपका जैसे ही जन्म हुआ फैमिली की प्रॉपर्टी में आपका राइट आ गया। दूसरा, thus every child born in the family acquire a right or share in the family property. उस फैमिली की प्रॉपर्टी जो भी है उसमें आपका राइट है। लेकिन दयाभागा स्कूल ऑफ लॉ क्या बोलता है? Nobody acquired the right or share in the property by birth as long as the head of the family is living. मैं जब तक हेड जिंदा है तब तक आपका उनके बच्चों का उस प्रॉपर्टी में कोई राइट नहीं है। Thus the children do not acquire any right share in the family property as long as his father is alive, and only on the death of his father children will be acquire right or share in the property. Death के बाद ही है वो आपको राइट मिलेगा, उससे पहले नहीं। Hence the father and his brother would be co-partner of the HUF. HUF के co-partner है वो सिर्फ फादर और ब्रदर ही उसके रहेंगे करके, ठीक है। तो जैसे मान लो दादाजी की प्रॉपर्टी थी, दादाजी टपक गए, तो दादाजी के टपकने के बाद वो प्रॉपर्टी फादर और उनके भाई, तो को पार्टनर वही है, आप लोग नहीं बनोगे। अगर आप आसाम में रहते हो एंड वेस्ट बंगाल में रहते हो, क्योंकि वहां पे दयाभागा स्कूल ऑफ हिंदू लॉ है, होना तो यही चाहिए सब जगह करके, ठीक है। काहेगा तुम्हारा राइट? मुकेश अंबानी का जैसे ही वो बच्चा हुआ ना, बच्चे का बच्चे करके, ठीक है, जैसे ही वो बच्चे का बच्चा हुआ उसका सब राइट आ गया प्रॉपर्टी में। कल उठ के अगर वो कुछ करे ना करे, मुकेश अंबानी की अगर फैमिली प्रॉपर्टी कुछ भी है तो उसमें उस बच्चे का राइट आ गया, क्योंकि हम लोग Mitakshara स्कूल ऑफ हिंदू लॉ है वो फॉलो करते हैं। अब आपको जो क्वेश्चन बैंक मिलने वाला है, आपको एक कंपाइलर मिलेगा करके, ठीक है, और ये कंपाइलर आपको मिलने वाला है, और ये compiler is amended by the finance act 2023। ICAI का जो लेटेस्ट मटेरियल है उससे ये अमेंडेड है, कल मोस्टली आपको मिल जाएगा, कल या परसों आपको मिल जाएगा। इसमें मैंने क्या कर रखा है, बहुत सारे क्वेश्चन डाल रखे हैं। ये 411 पेज का है और 411 पेज सिर्फ क्वेश्चन आंसर है, आंसर सब जगह नहीं है, कुछ का आंसर मैं क्लास में कराऊंगा, कुछ आंसर मैंने यहां पे दे रखे हैं। अब ये जो कंपाइलर रहेगा, इसके साथ साथ मैंने आपको एक 40 पेज और जोड़े हैं जो इंस्टीट्यूट ने इस बार आपके मॉड्यूल में पजल डाली है, ठीक है। आप अगर आईसीआई का मटेरियल देखोगे ना, तो आईसीआई ने इस बार आपके लिए पजल्स वगैरह भी डाली है, बहुत अच्छा मॉड्यूल बनाया है आईसीआई ने। तो यहां पे एक केस सिनेरियो बनाए हैं, यहां पे पजल बनाई है। तो ये ओवरव्यू ऑफ द सेक्शन आपको एक बहुत बड़ा इन्होंने एक सिनेरियो दे रखा है कि आप इसको पढ़िए पहले कि एक बंदा है अनिल है जिसकी 50 साल की एज है, जो बिजनेस कर रहा है मुंबई में, उसके पेरेंट्स की एज ये है वैसे है, ये सब दे रखा है। और इसके बाद आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे हुए हैं और इस क्वेश्चन का आंसर देना, ये सब चीजें हमने मटेरियल में इस बार कवर की है। कुछ भी ऐसी चीज आईसीआई मॉड्यूल में नहीं है जो कि भाई हमने कवर नहीं की, ऑल क्वेश्चंस किए। ये देखो, ये पजल्स दे रखी है, क्रॉसवर्ड पजल्स, तो क्रॉसवर्ड पजल्स है वो भी इस बार हम सॉल्व करेंगे।
कैसे करेंगे? अब यहां पे जो दे रखा है उस दे, दे रखा जो है करके, ठीक है, तो यहां पे जो है ये अपन इसमें से फिल करेंगे। तो एक क्रॉसवर्ड पजल्स है, ये भी हमने इंक्लूड किया है कंपाइलर में। अब जैसे कंपाइलर में मैंने क्या किया, कुछ कुछ क्वेश्चंस जो थे आईसीएआई मॉड्यूल से ऑलमोस्ट सब क्वेश्चन है वो कवर किए हैं। कुछ क्वेश्चन के आंसर मैंने दिए हैं, कुछ के नहीं दिए। जैसे ये क्वेश्चन नंबर वन है तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर मैंने नहीं दिया करके, ठीक है, बिकॉज इस क्वेश्चन का आंसर हम क्लास में सॉल्व करेंगे, तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर नहीं दिया बिकॉज क्लास में सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन मैंने कहां से लिए है वो भी मैंने बताया है कि ये एसएम का मतलब स्टडी मैट का क्वेश्चन है। ये दूसरा क्वेश्चन एसएम का है, ये भी आपका स्टडी मैट का क्वेश्चन है। तो जहां जहां से क्वेश्चन मैंने लिए हैं वो बताया है। अब जैसे कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो स्टडी मैट के नहीं रहेंगे, जैसे फॉर एन एग्जांपल मैं आपको लास्ट में लेके चलता हूं, और यहां पे हमने जितने भी एमसीक्यूज थे, एमसीक्यूज के हमने सब केस सिनेरियो बना के दिए हैं कि जितने आईसीएआई ने आज तक एमसीक्यूज दिए हैं वो एमसीक्यूज वगैरह है वो यहाँ पे पूरा दे रखा है कंपाइलर में, और फिर उसकी आंसर की भी दे रखी है, और मैंने एमसीक्यूज के पेपर बना के दे रखे हैं। उसके साथ साथ में जो अपन क्वेश्चंस की बात कर रहे थे कि क्वेश्चंस में मैंने ये भी दे रखा है कि ये कौन से एग्जाम से लिया गया है। जैसे आप देखोगे यहां पे जो क्वेश्चंस मैं आपको कुछ बता रहा हूं, जैसे ये क्वेश्चन है तो ये सीधा पेपर है, ये पेपर मई 2022 पेपर है, वो एज इट इज मैंने दे रखा है। तो आपको यहाँ पे एग्जॉस्टिव कवरेज मिलेगा, आप बिल्कुल भी उस चीज का टेंशन ना लीजिए कि आपको कवरेज वाइज इनकम टैक्स में क्या होगा। मैं फाइनल में मोस्टली पढ़ाता हूँ, फाइनल में बहुत सालों से पढ़ा रहा हूँ, इंटरमीडिएट है वो इंटरमीडिएट भी लाइक अभी तो बहुत साल हो गए जब इंटरमीडिएट पढ़ाते पढ़ाते, बट मैं आपको बोलूं आपको जो कवरेज वाइज है वो बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, आपको सिर्फ मेरे साथ में ये 70 डेज अच्छे से पढ़ना है। जितना मैं होमवर्क देता हूं उतना आपको होमवर्क करना है, बस इतना आप करके आ जाओगे तो बहुत है। अब एक बात समझना, ए भाई कहां जा रहे हो? जैसे कुछ क्वेश्चन के सॉल्यूशन मैंने यहीं पे दे रखे हैं, देखो यहां पे जैसे इस क्वेश्चन का मैंने सॉल्यूशन यहीं पे दे रखा है। जैसे क्वेश्चन नंबर सिक्स आज जो अपन ने डिस्कस किया उसी के बेसिस पे, प्लीज छोटा सा क्वेश्चन है, प्लीज प्लीज। ए ए एक है मिताक्षरा और एक दया भागा। दया भागा कहां पे लगता है? वेस्ट बंगाल एंड आसाम। और मिताक्षरा कहां लगता है? मिताक्षरा क्या बोलता है? जन्म होते ही आप को पार्टनर बन जाते हो, लेकिन दया भागा क्या बोलता है? नहीं, जब तक बाप जिंदा है तब तक आप नहीं करके, ठीक है, पापा जिंदा है तब तक पापा है वो को पार्टनर है, आप नहीं। तो ऐसे ही दो क्वेश्चन लिए हैं, ट्राई टू अंडरस्टैंड। सबसे पहला क्वेश्चन, पहला तो what are the two school of Hindu law and there are where they prevalent and explain also mention the difference between the two school of the Hindu law. दोनों में क्या डिफरेंसेस है? तो देखो, the two school of Hindu law are Dayabhaga school जो वेस्ट बंगाल आसाम में लगता है and Mitakshara school rest of India में लगता है। Under Dayabhaga school of Hindu law nobody acquired the right और share in the property by the birth as long as the head of the family is living.
Thus the children do not acquire any right share in the family property as long as father is alive. Only on the death of the father, the children will acquire the right or share in the property. Hence, the father and his brother would be the co-partner of the HUF. But under Mitakshara School of Hindu Law, one acquire the right to the family property by his birth only and not by the succession, irrespective of the fact that his elder are living. Thus, every child born in the family acquire a right or share in the family property. इसी को लेके एक दूसरा छोटू सा क्वेश्चन है, द जैन HUF। एक जैन करके बंदा है, उसका एक HUF है जो आसाम में है। इन द आसाम, एक बात बताओ, अगर वो आसाम में है तो कौन सा स्कूल ऑफ लॉ चलता होगा? कौन सा? दया भागा चलेगा, मिताक्षरा नहीं चलेगा। और दया भागा में बच्चों का राइट जन्म से आता है या मरने के बाद आता है? मतलब हेड के मरने के बाद आता है, ठीक है, मतलब बच्चों का राइट मतलब मरने के बाद क्या लेगा करके, ठीक है, नहीं मतलब हेड के मरने के बाद। तो देखो, the Jain HUF in Assam comprise of mister Suresh Jain करके एक बंदा है, his wife Mrs Sapna Jain उसकी बीवी है, his son mister Sarthak Jain है, and his daughter in law Mrs Preeti Jain है, एंड हिज डॉटर है miss Seema Jain, and his unmarried brother है mister Pritam Jain. Which of the member of HUF are eligible for the coparcenary right? इसमें से बंटवारे का राइट किसके पास है? अगर ये आसाम में है तो आसाम में है तो एक बात बताओ, सुरेश जैन जो है वो हेड है और उसका भाई कौन है? प्रीतम जैन। तो इन दोनों का राइट को पार्सनरी राइट है, इनके बच्चों का राइट नहीं है, और बेटी का, बहू का वगैरह कुछ भी नहीं है जब तक ये जिंदा है, क्योंकि ये कहां पे है? आसाम में। लेकिन मान लो इस क्वेश्चन को अगर चेंज करके आईसीआई कभी ऐसा पूछ ले कि ये आसाम की जगह मान लो महाराष्ट्र डाल दे, तो महाराष्ट्र डाल दे तो जैन एचयूएफ में सुरेश जैन जो है वो को पार्टनर है या नहीं है? उसकी बीवी सपना जैन को पार्टनर है या नहीं? नहीं, सपना जैन को पार्टनर नहीं है क्योंकि बीवी जो है वो को पार्टनर नहीं है। His son Sarthak Jain copartner है या नहीं? है। डॉटर इन लॉ है या नहीं? प्रीति जैन को पार्टनर नहीं है, बट डॉटर जो सीमा जैन है वो को पार्टनर है, एंड उसका भाई है वो भी को पार्टनर है। You got my point और नॉट? यस और नो? यस। बट यहां पे आसाम का क्वेश्चन है, तो देखिए आईसीआई ने क्या दे रखा, Dayabhaga school of law is applicable in Assam. In Dayabhaga school of Hindu law nobody acquired the right or share in the property by the birth as long as head of the family is living. Thus, the children do not acquire any right share in the family property as long as his father is alive. Only on the death of his father, the children will acquire right or share in the property. Hence, Mr. Suresh Jain and his brother Mr. Pritam Jain would be the co-partner of the Jain HUF and eligible for the coparcenary right. तो हम जो यहाँ पे आज लेक्चर का समापन कर रहे हैं, बट हम पढ़ क्या रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं पर्सन का डेफिनेशन। कि पर्सन में कौन-कौन आएगा? सबसे पहले क्या पढ़ा? इंडिविजुअल। दूसरा क्या पढ़ा? HUF। ठीक है, कल अपन तीसरा चालू करेंगे, कंपनी क्या होता है, पार्टनरशिप फर्म क्या होता है, एओपी बीओआई क्या होता है, वो अपन कल बात करेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप यहां पे आके मेरे से पूछ सकते हो, मैं 5 मिनट यहीं पे हूं।